Hello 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 everyone, उम्मीद करता हूं कि आप लोग चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त हो, mentally and physically fit and fine. तो दोस्तों आई होप आप लोग हमारे कॉन्सेप्ट रिविजन्स और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस है वो एंजॉय कर रहे हैं। लगभग 18 घंटे में हम लोग अगर 1.5 की स्पीड पे देखें तो पूरे ऑडिट जो 11 चैप्टर्स है उसका रिवीजन है, रैपिड रिवीजन आरआर 4.0, और हमने 250 प्लस 265 क्वेश्चन दोस्तों कवर किए हैं। हमारे अगर आप देखेंगे थोड़ा स्पीड बढ़ा के देखेंगे तो 12 घंटे के अंदर पूरे 250 क्वेश्चन दोस्तों कवर हो जा रहे हैं। वी स्मार्ट के प्लेलिस्ट में आपको ये दोनों प्लेलिस्ट मिल जाएगी और रवि टावरी चैनल के ऊपर भी प्लेलिस्ट में आपको ये दोनों प्लेलिस्ट मिल जाएगी। इसका पूरा फायदा उठाइए दोस्तों। आइए आज के सेशन में हम लोग मिल रहे हैं केस बेस्ड एमसीक्यूज को डिस्कस करने के लिए। कोशिश करेंगे कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा हम लोग एमसीक्यूज कवर करें। इसमें हम लोगों ने आरटीपी के केस RTP के एमसीक्यूज, एमटीपी के जो एमसीक्यूज अभी जो रिसेंटली आए हैं नए कोर्स के वो, और जो न्यू स्टडी मटेरियल है उसके सारे एमसीक्यूज दोस्तों हम लोगों ने कवर कर लिए हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहां से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आइए दोस्तों, तो अगर आप देखेंगे तो आपके आरटीपी में दो केस बेस्ड एमसीक्यूज है वहां पे, तो उसमें एक में पांच है तो ऐसे दस, फिर जनरल एमसीक्यूज है। तो case scenario, case based case scenarios हमने सारे के सारे सारे के सारे ये एमसीक्यूज आपके लिए हुए case scenario based MCQs around 33 है आरटीपीज और MTP 1 मिलाकर। और आपका जो नया स्टडी मटेरियल है दोस्तों उसमें अराउंड 70 है, अराउंड 70 है, तो टोटल 100 के आसपास है। हम कोशिश करेंगे कि आज के सेशन में हम लोग एक घंटे एक घंटे के आसपास हम लोग अराउंड 50 एमसीक्यूज हम खत्म कर दें और अगले सेशन में हम 50 एमसीक्यूज खत्म कर दें। ऐसा करके दोस्तों एकदम एफिशिएंट इफेक्टिव तरीके से हमारे सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो है जहां से आने के बहुत ज्यादा चांसेस है वो हमारे कवर हो जाएंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। अब मैं यहाँ पे बता दूं दोस्तों, जब मैं केस एमसीक्यू की बात करूं, एग्जाम में सबसे पहले आप लोग एमसीक्यू सॉल्व करिए, उसमें स्कोर करने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, आपका दिमाग फ्रेश होता है, तो सबसे पहले एमसीक्यूज पे आपने फोकस करना चाहिए। और अगर कोई एमसीक्यू का आंसर गलत होता है, आपको पेपर सॉल्व करते करते क्लिक होता है, तो फिर आप उसको रेक्टिफाई करने के बारे में भी सोच सकते हैं, ठीक है। और क्योंकि वहां पे बहुत अच्छी स्कोरिंग हो सकती है तो टाइम देना चलता है। अगर यहाँ पे आप एक घंटा भी दे एमसीक्यू को तो मैं बोलूंगा बिल्कुल बिल्कुल बहुत ज्यादा वर्थ it है दोस्तों, देना चाहिए, क्योंकि वहां पे जो स्कोरिंग होती है तीस में से अगर हम पच्चीस स्कोर कर ले, वो पच्चीस मार्क डिस्क्रिप्टिव में स्कोर करने के लिए बहुत ज्यादा लिखना पड़ता है दोस्तों, वहां पे चालीस पैंतालीस मार्क का लिखना पड़ता है, ठीक है। तो ये पच्चीस मार्क की अहमियत बहुत ज्यादा है। इसमें मैं आपको बोलूंगा कि आप सीधा, अभी हम लोग करेंगे, सीधा आप जो इतना बड़ा जो केस होता है वो छोड़ के सीधा आप क्वेश्चन पढ़े। यस दोस्तों, सीधा क्वेश्चन पढ़े, उसके, उसके जो ऑप्शंस है, उसके जो ऑप्शंस है, ऑप्शंस एनालाइज करें, ऑप्शंस में क्या फर्क है, कौन सी चीज बदल रही है। सीधा जाके एमसीक्यू का क्वेश्चन पढ़ना और ऑप्शंस को डिफरेंशिएट करना कि यहां पे क्या लिखा है, वहां पे क्या लिखा है, मार्किंग, फिर जाकर, फिर जाकर, फिर जाकर आप देखो इससे रिलेवेंट पॉइंट कौन सा है, वो जाकर पढ़े। ये अप्रोच आपको बहुत कम समय में एमसीक्यू सॉल्व करने में मदद करेगा दोस्तों, ठीक है। आइए, अगर आपको हमारे एफर्ट्स मदद आते हैं तो प्लीज वीडियो लाइक करो, आप शेयर करिए सबके साथ में, और जब सेशन खत्म हो जाए तो उसके बाद में आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स डालते रहिए। आइए दोस्तों, तो सबसे पहला बहुत प्यारा, सबसे पहला ये केस है, केस सिनेरियो 1। ये आपके RTP, RTP मई 24 RTP का, मई 24 RTP का ये क्वेश्चन है दोस्तों, डी एंड कंपनी वाला, डी एंड कंपनी वाला ये क्वेश्चन है, ठीक है। आइए, सबसे पहले जैसे मैंने बोला कि मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा, सबसे पहले जैसे जिस तरीके से मैंने किया दोस्तों, कम से कम समय में मुझे अगर कवर करने थे कि देखना था कि कैसे क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चंस पूछे हुए हैं, तो यहां पर keeping in view description, keeping in view description provided in the case scenario, which of the following statement is likely to be most appropriate? कौन सा, यहां पे ध्यान रखना, अगर नो गलती से लिखा हो तो एक्सट्रीमली केयरफुल रहना, अगर नो लिखा हुआ है तो ठीक है, यहां पे नो नहीं लिखा हुआ है, कौन सा सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट होगा? थ्रेट्स की बात कर रहे हैं, क्या ये एडवोकेसी थ्रेट है, ठीक है, क्या ये एडवोकेसी थ्रेट है, क्या ये फैमिलिटी थ्रेट है, क्या कोई थ्रेट नहीं है, ठीक है। तो क्वेश्चन ऐसा मोटा मोटी कुछ तो भी समझ में आता है। अब हम जाते हैं केस के ऊपर दोस्तों, कम से कम समय में कवर करना है इसलिए मैंने मार्किंग करके रखी हुई है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ठीक है, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन क्या है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ये लोग पूछ रहे हैं कि भाई कोई इंडिपेंडेंट, क्वेश्चन ये है कि इंडिपेंडेंस के ऊपर कोई थ्रेट है क्या, where there is threat on independence. आपको याद होगा पांच तरह के अलग अलग थ्रेट्स होते हैं, मैं उसको रिवाइज नहीं करवाना चाहता, अलग अलग तरह के थ्रेट होते हैं, तो क्या इंडिपेंडेंस के ऊपर थ्रेट है क्या? यहाँ पे ऐसा दिया हुआ है, ठीक है, कि भाई एक चार्ट अकाउंटेंट है जिसको हम लोग सोशली जानते थे, कंपनी के लोग, कंपनी के लोग इस चार्ट अकाउंटेंट को सोशली जानते थे, सोशली जानते थे मतलब हाँ कभी उठना बैठना किसी प्रोग्राम फंक्शन में मिले ऐसे जानते थे, बस इतनी जान पहचान थी, कोई फ्रेंडशिप, कोई किसी तरह की कोई फ्रेंडशिप नहीं है, किसी तरह कोई रिलेशन नहीं है, कोई इनके बीच में फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन वगैरह कुछ भी नहीं हुआ। और पहली बार कंपनी ने अब इनको अपॉइंट किया है कि भाई आप हमारा ऑडिट करिए, आप हमारा ऑडिट करिए। सबसे पहली चीज वो पूछ रहे हैं, सबसे पहली चीज जो यहां पर है कि क्या कोई थ्रेट है क्या? पांच अलग-अलग तरह की थ्रेट होती है, हम उसको सिर्फ सोशली जानते हैं, दूर से जानते हैं, किसी तरह का कोई रिलेशनशिप नहीं है, किसी तरह का आपस में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, किसी तरह कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है। क्या किसी कोई थ्रेट है क्या? आंसर है दोस्तों कोई थ्रेट नहीं है, देयर इज नो थ्रेट। हम सिर्फ सोशली उसको जानते हैं, इसमें कोई भी थ्रेट नहीं होती। फिर दूसरा पूछा है दोस्तों कि यहां पर इस असाइनमेंट में डिटेक्शन रिस्क कैसे होगी, मतलब जो पूछा उन्होंने डिटेक्शन रिस्क कैसे होगी, डिटेक्शन रिस्क हाई है कि लो है। अच्छा, फिर असाइनमेंट जाके देखना पड़ेगा। तो दोस्तों ऐसा है कि टर्नओवर बहुत ड्रास्टिकली बढ़ गया, टर्नओवर हैज इंक्रीज ड्रास्टिकली, 15 करोड़ से 30 करोड़ हो गया, बहुत ड्रास्टिकली टर्नओवर बढ़ गया। इन्वेंट्री आपकी बहुत ड्रास्टिकली बढ़ गई, 2 करोड़ से 5 करोड़ हो गई है, inventory has increase. Heavy changes है, बहुत ज्यादा हेवी चेंजेस है दोस्तों। अगर हेवी चेंजेस है तो आप मुझे थोड़ा सा कॉमन सेंस लेकर बताइए, हेवी चेंजेस है तो गलती होने के चांसेस कम होते हैं कि ज्यादा होते हैं? तो आपके दिमाग में गलती होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। इस असाइनमेंट में गलती होने के चांसेस ज्यादा है, ठीक है, गलती होने के चांसेस ज्यादा है। अगर गलतियां ज्यादा होगी, ठीक है, तो ऑडिटर के हाथ से गलतियां छूट भी सकती है। ऑडिटर के हाथ से छूटनी नहीं चाहिए, वो हम जानते हैं, हम इस तरह की प्लानिंग करते हैं कि हमारे हाथ से गलतियां ना छूटे। लेकिन ये पर्टिकुलर असाइनमेंट अगर हम लोग देखें, बहुत ज्यादा हेवी चेंजेस है, heavy changes in turnover, heavy change in inventory, ठीक है। आपके प्लांट एंड मशीनरी में कोई चेंज नहीं है, सिर्फ उसका डेप्रिसिएशन, उसका जो नेट ब्लॉक है वो कम हुआ है। ग्रॉस प्रॉफिट पहले 3.75 था, 25% प्रॉफिटेबिलिटी थी, अब 20% हो गई। भाई साहब आपके जो ग्रॉस प्रॉफिट है, प्रॉफिट परसेंटेज है, 25 से 20% हो गया। टर्नओवर बढ़ रहा है और प्रॉफिटेबिलिटी कम हो रही है, अजीबो गरीब मूवमेंट्स है। आपके डेटर्स भी बहुत बढ़ गए। तो दोस्तों बहुत हेवी चेंजेस है, ग्रॉस प्रॉफिट में एक अजीबो गरीब चेंज है, ठीक है। ऐसे कैसे टर्नओवर बढ़ रहा है, ग्रॉस प्रॉफिट इनके कम हो जा रहे हैं। ऊपर से पहली बार अपॉइंट किया गया है, फर्स्ट टाइम अपॉइंट किया गया हुआ है, पहला साल है, हेवी चेंजेस है। यहां पे और एक बात लिखी, कोई इंटरनल ऑडिटर नहीं है दोस्तों, इंटरनल ऑडिटर है ही नहीं, इंटरनल ऑडिटर नहीं है। ये सारी चीजें बता रही है। यहां पर हम ऑडिट करने गए हैं, ये एक रिस्की असाइनमेंट है, हमारे हाथ से गलती होने के चांसेस है, हमारे हाथ से गलती होने के चांसेस है, तो यहाँ पे रिस्क कम है कि ज्यादा है? तो दोस्तों जवाब ये है, ऐसे तो इंडिपेंडेंस के ऊपर कोई थ्रेट नहीं है, लेकिन सरकमस्टांसेस हम लोग देखें तो रिस्क के लेवल ज्यादा है, रिस्क के लेवल ज्यादा है दोस्तों, इसलिए इसका परफेक्ट आंसर। दोस्तों मुद्दा क्या है और आंसर क्या है उस पर मैं ध्यान दे रहा हूं। अगर आपके पास में समय है, अगर आपके पास में समय है तो आराम प्यार मोहब्बत से चीजें पूरी पढ़िए, उसको इंटरप्रीट करिए, उसके बाद में जाकर आप सही आंसर के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है इतना समय हमारे पास में नहीं है।
दोस्तों यहाँ पे किसी भी तरह की कोई थ्रेट नहीं है, देयर इज नो थ्रेट, किसी भी तरह की कोई थ्रेट नहीं है। Just minute guys, just minute दोस्तों, एक मिनट, एक minute, just minute guys, give me a minute. तो दोस्तों यहाँ पे किसी भी तरह की कोई रिस्क नहीं है, कोई भी किसी भी तरह कोई थ्रेट नहीं है, सॉरी किसी भी तरह कोई थ्रेट नहीं है। ओवरऑल सिचुएशन ऐसी है कि गलती होने के चांसेस ज्यादा है, तो यहाँ पे परफेक्ट आंसर है दोस्तों डी का, perfect answer is D. I hope आपको मुद्दा समझ में आया कि बस जान पहचान से कोई थ्रेट अराइज, सिर्फ हम जानते हैं ऊपर ऊपर से हमने एक में को, इससे कोई, इससे कोई फैमिलियरिटी थ्रेट, आपस में कोई फैमिलियरिटी थ्रेट नहीं बनती। और सिचुएशन ऐसी है कि बहुत ज्यादा हेवी चेंजेस है, अनयूजुअल चेंजेस है, पहला ऑडिट है, इंटरनल ऑडिटर भी नहीं है कंपनी में, तो रिस्क बहुत ज्यादा है, गलती होने के चांसेस बहुत ज्यादा है, ओवरऑल रिस्क ज्यादा है, ये हमको समझ में आता है दोस्तों। तो इसका आंसर है डी। मैं जानता हूं आपके मन में बहुत सारे अलग-अलग सवाल उठ सकते हैं दोस्तों, तो आप ये वीडियो के कमेंट में आप, आपके मन में कोई भी सवाल आएगा तो आप उसको बिल्कुल डालिए। जो लोग बाद में भी देख रहे हैं, मैं इसका जवाब जरूर जरूर दूंगा दोस्तों। I will be giving it's all the answers. आइए अगला क्वेश्चन, प्रॉपर्टी प्लांट और इक्विपमेंट। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये है कि प्रॉपर्टी प्लांट और इक्विपमेंट का ऑडिट हो रहा है। अब उन्होंने लिस्ट ऑफ ऑडिट प्रोसीजर्स दी हुई है, कौन सी ऑडिट प्रोसीजर सही नहीं है, अप्रोप्रिएट नहीं है, कौन सी ऑडिट प्रोसीजर अप्रोप्रिएट नहीं है। बहुत ही इंटरेस्टिंग था दोस्तों, जिसकी बहुत नजर स्ट्रांग है ये मैं बोलूंगा। कुछ कुछ यार वो तो ट्रिकी तो खेलेंगे, थोड़ा बहुत ट्रिकी खेलेंगे, कोई बात नहीं दोस्तों। कौन सी ऑडिट प्रोसीजर सही नहीं है, सबके सब ऑडिट प्रोसीजर सही लगते हैं, लेकिन अगर आप जाकर देखोगे प्रॉपर्टी प्लान इक्विपमेंट को अच्छे से देखोगे, पिछले साल का पीपी भी सेम है, पिछले साल का पीपी भी सेम है, इस साल का पीपी भी सेम है, मतलब प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट के ग्रॉस अमाउंट में कोई चेंज नहीं, कॉस्ट में कोई चेंज नहीं, मतलब इस बार कोई एक्विजिशन भी नहीं है और कोई सेल भी नहीं है, जैसे फिक्स एसेट पहले थे वैसे के वैसे चल रहे हैं। हाँ, इनका जो नेट बुक वैल्यू है वो कम हुआ, ऑफ कोर्स डेप्रिसिएशन चार्ज करने के वजह से जो नेट बुक वैल्यू होता है, ग्रॉस में कोई भी चेंज नहीं है, मतलब कोई बाइंग सेलिंग नहीं है, इसका इंडिकेशन है।
इन लोगों ने एक प्रोसीजर लिखी है regarding buying of the fix asset. अरे जब कोई ग्रॉस ब्लॉक चेंज ही नहीं हुआ, जब कोई ग्रॉस ब्लॉक चेंज ही नहीं हुआ तो आप बाइंग के बारे में कैसे बात कर सकते हैं? तो वेरीफाइंग कॉस्ट, वेरीफाइंग कॉस्ट की दोस्तों ये जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं। It is not a appropriate audit procedure, ये एक अप्रोप्रिएट ऑडिट प्रोसीजर नहीं है। बहुत प्यारा, बहुत अच्छा इन्होंने केस ड्राफ्ट किया। मैं आपको बता दूं ये जो पहला केस है ये one of the best cases है। पूरे केसेस जो उन्होंने दिए हैं वो पहला केस ही उनका सबसे बेस्ट है। बाकी केसेस, आ, बाकी केसेस आसान आसान से है, सिंपल सिंपल से है। आइए दोस्तों, फिर तो आपको मैं I hope you are getting the concept and why that particular answer is there. वो आंसर क्यों है दोस्तों? बाकी बाकी जो ऑप्शंस है, अगर बाकी जो ऑप्शंस है अगर मुझे लगेगा तो मैं उस पर भी थोड़ी बात करूंगा, लेकिन उस पर बात करेंगे तो बहुत समय लग जाएगा। फिर हम लोग बात करते हैं मोस्ट सुटेबल आपको क्या लग रहा है, वेरिएशन इन ग्रॉस प्रॉफिट। दोस्तों पिछले साल ग्रॉस प्रॉफिट, जो ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो है वो 25% हुआ करता था, 25% जीपी रेशियो हुआ करता था, अब वो होके हो गया 20%, 25% से 20% हो गया। तो ये क्यों हुआ होगा, जीपी कम क्यों हुआ होगा, व्हाई वुड हैव रिड्यूस्ड? ठीक है, तो पहले बोलते हो सकता है सेल्स प्राइस कम हुआ, हाँ हम जानते हैं अगर सेल्स प्राइस कम हो जाएगा कॉस्ट तो उतना ही है, जीपी रेशियो कम हो सकता है, पहला आंसर सही लगता है। दूसरे में लिखा है जीपी रेशियो हैज इंक्रीज्ड, भाई जीपी रेशियो हैज इंक्रीज्ड, गलत काहे का इंक्रीज, कोई इंक्रीज नहीं है, डिक्रीज हुआ है, तो वो तो ऐसे ही गलत हो गया। फिर इनका कहना हो सकता है एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चे बढ़ गए। अरे दोस्तों जीपी ग्रॉस प्रॉफिट निकालते वक्त एडमिनिस्ट्रेटिव चीजें, ऑफिस में एडमिनिस्ट्रेटिव चीजें, ऑफिस मेंटेनेंस की चीजें तो आती ही नहीं है दोस्तों, ठीक है। फिर डिक्रीज हुआ होगा क्योंकि अलाउंस, ऑब्सोलीट चीजों का अलाउंस नहीं बनाया। अगर ऑब्सोलीट चीजों का अलाउंस नहीं बनाया तो मतलब पीएनएल पे तो आपने उसका इंपैक्ट लिया ही नहीं, ठीक है, तो वो भी आंसर नहीं हो सकता। भाई जीपी रेशियो आप बोल रहे हैं, ठीक है, आपके बी में लिखा है जीपी रेशियो इंक्रीज हो रहा है जो कि बिल्कुल गलत है। फिर आगे लिखा है एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चे बढ़ गए, वो तो जीपी रेशियो में कैलकुलेट करते वक्त आता ही नहीं है। फिर बोल रहे हैं हमने ऑब्सोलेसेंस की एंट्री नहीं लगाई। अरे ऑब्सोलेसेंस की एंट्री अगर आपने नहीं लगाई है फिर तो प्रॉफिट बढ़े हुए, ठीक है, प्रॉफिट आपके बढ़े हुए नजर आने चाहिए, ठीक है। तो डिक्रीज होने का, डिक्रीज होने का एक ही सही रीजन है, सेल प्राइस कम हुआ होगा, जीपी रेशियो कम हुआ है। प्रॉब्लम के अंदर आप देखोगे तो जीपी रेशियो कम हुआ है दोस्तों, जो पहले 25% हुआ करता था अब वो 20% हो गया, 20% हो गया, तो डेफिनेटली, ठीक है, सेल्स प्राइस कम हो गए, तो इसका सही आंसर बनता है दोस्तों, आंसर इज ए. इसका सही आंसर बनता है दोस्तों A. I hope it is crystal clear. कम से कम समय में हमको पूरे कॉन्सेप्ट्स कवर करने हैं, उसका टू द पॉइंट सही आंसर क्या है वो है हमको देखना है दोस्तों। बाकी एग्जाम में आप एमसीक्यू क्वेश्चन और आपके जो ऑप्शंस है उसको एनालाइज करने में ज्यादा से ज्यादा समय आप दें दोस्तों।
आइए फिर उसके बाद में ऐसा बोला है कि इन्होंने सेल परचेस जो सीएडी है, सीएडी है has studied sale purchase and data of the company, इन्होंने पिछले दो साल का परचेस का डेटा स्टडी किया है, सेल्स का डेटा स्टडी किया है, and also compare with preceding year, पिछले साल से, पिछले साल से कंपैरिजन किया। बताओ कैसा कंपैरिजन है, क्या ये रेशियो एनालिसिस है? डेफिनेटली नहीं दोस्तों, सीधा अमाउंट कंपेयर किया। ट्रेंड एनालिसिस, हाँ पिछले साल से कंपेयर किया, हो सकता है ट्रेंड एनालिसिस। क्या रीजनेबलनेस टेस्ट, इसमें नॉन ऑपरेटिंग डेटा यूज करते हैं, non financial data, sorry non financial data use करते हैं दोस्तों रीजनेबलनेस टेस्ट में। ये नॉन फाइनेंशियल डेटा नहीं बोल सकते। स्ट्रक्चरल मॉडलिंग मतलब इक्वेशन वगैरह बनाना, इक्वेशन वगैरह बनाना, इसमें कोई दोस्तों इक्वेशन वगैरह तो बना नहीं है, ठीक है। ये सेशन दोस्तों एक घंटे के आसपास रहने वाला है, ये पार्ट वन रहेगा, इसमें 50 एमसीक्यू कवर करेंगे और अगले पार्ट में हम लोग 50 एमसीक्यू कवर करेंगे, ठीक है। आइए दोस्तों, तो यहां पे अगर मैं बात करूं, इसका बेस्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है ट्रेंड एनालिसिस। आइए दोस्तों, अब यहां पे अगला क्वेश्चन है कि कौन सा स्टैंडर्ड, यहां पे स्टैंडर्ड्स की लिस्ट दी है भाई, बहुत ही प्यारा बनाया पहला केस, कौन सा स्टैंडर्ड यहां पे रेलेवेंट नहीं है, कौन सा स्टैंडर्ड रेलेवेंट नहीं है भाई, यार कैसे आपको पढ़ना पड़े भाई। स्टैंडर्ड्स ऑन क्वालिटी कंट्रोल तो हर जगह पे जनरली रेलेवेंट होते हैं। 501 इन्वेंट्री रेलेवेंट लग रहा है, इन्वेंट्री की बात हो रही है। 505 एक्सटर्नल कंफर्मेशन, ठीक है, कोई ऐसी बात की तो नहीं है। 550 रिलेटेड पार्टी 10, अब कौन सा आपको लग रहा है कि ये रेलेवेंट नहीं है? पहली बार अपॉइंट किए तो 510 भी रेलेवेंट है, ठीक है दोस्तों। यहां पे 610 इंटरनल ऑडिटर है ही नहीं, इंटरनल ऑडिटर है ही नहीं, तो using work of internal auditor कहां से आएगा दोस्तों? Using work of internal auditor, using work of internal auditor कहां से आएगा दोस्तों? मैं स्क्रीन पे आपको नहीं दिख रहा हूं, कोई बात नहीं। तो यहां पे पूछा हुआ है कि कौन सा स्टैंडर्ड बिल्कुल भी रेलेवेंट नहीं लगता, कौन सा स्टैंडर्ड बिल्कुल भी रेलेवेंट नहीं लगता, कौन सा बगैर काम का लगता है। तो यहां पे 610 किसी काम का लगता, जब इंटरनल ऑडिटर है ही नहीं दोस्तों, तो फिर 610 लगाकर हम लोग क्या करेंगे? What are we going to do? 610 लगाकर हम क्या करेंगे दोस्तों? आई होप आपके दिमाग में क्लैरिटी है, क्योंकि यहां पे पूछा यही है कि कौन सा इज नॉट, इसलिए जब नॉट आए तो बहुत केयरफुल हो जाए, इज नॉट प्रॉपर, तो आंसर इज बी। यहां पे 610 वाली जो चीज है वो प्रॉपर नहीं है, यहां पे 610 वाली चीज प्रॉपर नहीं है। रिलेटेड पार्टी के बारे में भी, रिलेटेड पार्टी के बारे में भी कुछ बोला हुआ नहीं है, तो वो भी सही नहीं लग रहा। ये दो स्टैंडर्ड ऐसे हैं जो हमको बिल्कुल काम के नहीं लग रहे दोस्तों, बिल्कुल काम के लग रहे। दो स्टैंडर्ड इसके अंदर ऐसे हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग दोस्तों। ये पहला आरटीपी, आरटीपी का पहला केस सिनेरियो बेस्ड, आपका केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यू बहुत ही काम का लग रहा है दोस्तों। आइए अब हम लोग मई 24 आरटीपी का सबका सोर्स दिया हुआ है दोस्तों, सबका सोर्स दिया हुआ है, कहां कहां से आया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे और एक केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यू है, और यहाँ पे मुद्दा आ, मुद्दा हम लोग मुद्दा यहाँ पे ये है एक पर्टिकुलर केस के अंदर कि भाई कंपनी के लोग बहुत सारी चीजों को फॉलो नहीं कर रहे, ये लोग इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स फॉलो नहीं कर रहे, ये लोग बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट नहीं बढ़ा रहे। अरे बाप रे, इतनी बड़ी कमी है इंटरनल कंट्रोल सिस्टम में, बैंक रिकंसिलिएशन नहीं बनाए दोस्तों, ठीक है, कितनी बड़ी बात है। बैंक बीआरएस वही सबसे पहले सीखते हैं हम लोग, वही नहीं बना रहे लोग तो, ठीक है। फिर उसके बाद में purchase orders are not number. अरे भाई परचेस ऑर्डर को नंबरिंग नहीं डालते, कभी परचेस ऑर्डर मिस हो गया तो हमको पता ही नहीं चलेगा, ये भी इंटरनल कंट्रोल में डेफिशिएंसी है, कोई छूट जाए पता ही ना चले। वेज शीट को कोई कोई वेरीफाई नहीं करता, कोई वेरीफाई नहीं करता, ये भी गड़बड़ है दोस्तों कि वेज शीट को कोई वेरीफाई नहीं कर रहा है, ठीक है भाई गलत पेमेंट हो जाएगा, ये भी डेफिशिएंसी है। कैश इन ट्रांजिट होता है, इंश्योरेंस उसका खत्म हो चुका है, रिन्यू भी नहीं किया। अरे भाई कैश इन ट्रांजिट बहुत बड़े लेवल पे कैश का मूवमेंट होता है इनके बिजनेस में, और उसका इंश्योरेंस खत्म हो, उसको रिन्यू नहीं किया, भाई बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है यहाँ पे तो, ठीक है। यहाँ पे पूछा है, अब यहाँ पे ये इंटरनल कंट्रोल्स, ऑडिटर हमारा इंटरनल कंट्रोल स्टडी करने के लिए गया, इंटरनल कंट्रोल स्टडी करने के लिए गया और उसको ये प्रॉब्लम्स नजर आ रहे हैं दोस्तों। आइए सबसे पहले क्या पूछा हुआ है, द ऑडिटर हैज परफॉर्म, ऑडिटर ने देखा कि क्या इंटरनल कंट्रोल बराबर डिजाइंड है, क्या बराबर डिजाइन, बराबर उसके स्टेप्स बने हुए हैं ना, और क्या उसको साल भर बराबर इंप्लीमेंट कर रहे हैं, स्टेप्स बने हैं ना और उसका इंप्लीमेंटेशन हो रहा है ना। Which of the following procedure provide more reliable, कौन सी प्रोसीजर आपको मोर रिलायबल एविडेंस देगा, कौन सा प्रोसीजर आपको सबसे रिलायबल एविडेंस देगा? ऑब्जर्वेशन, कौन सा सबसे अच्छा एविडेंस आपको देगा? Observation, inspection, inquiry, studying the design, ठीक है। कौन सा मेथड, कौन सा method of collecting audit evidence, कौन सा method of collecting audit evidence आपको अच्छे से अच्छा, ठीक है, आपको एविडेंस देने वाला है दोस्तों। देखिए सभी मेथड में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है यहाँ पे, लेकिन सबसे हाई क्वालिटी एविडेंस, सबसे रिलायबल एविडेंस आपको कौन देने वाला है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे पहले studying design of the control, ये कोई मेथड ही नहीं है, उसको छोड़ दीजिए। सिर्फ पूछताछ इतना नहीं है। दो के बीच में कंफ्यूजन आता है, ऑब्जर्वेशन से रिलायबल एविडेंस मिलता है कि इंस्पेक्शन से। देखिए दोस्तों ऑब्जर्वेशन में एक प्रॉब्लम है, ऑब्जर्वेशन में एक प्रॉब्लम है कि वो उस मोमेंट ऑफ टाइम का एविडेंस देता है, दैट्स इट, उस मोमेंट ऑफ टाइम का, पहले का बात का नहीं दे सकता। हो सकता है लोग जानबूझ के हमारे सामने दिखावा कर रहे हो, ऐसा हो सकता हो सकता है, ठीक है। इंस्पेक्शन है, हो सकता है डॉक्यूमेंट्स नकली है, डॉक्यूमेंट में जैसा डॉक्यूमेंट में जैसा बोला है वैसा होता ही नहीं है, ठीक है, चीजें हो सकती है दोस्तों। यहाँ पे उन्होंने प्रॉब्लम्स नहीं पूछे, उन्होंने सबसे रिलायबल कौन सी चीज आपको सबसे रिलायबल एविडेंस देती है? सभी मेथड में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होते हैं। इनका कहना है आंखों देखी सबसे बेस्ट है, विजुअल एविडेंस सबसे बेस्ट है, विजुअल हाई क्वालिटी एविडेंस है। इन्होंने ऑब्जर्वेशन, इन्होंने बोला ऑब्जर्वेशन सबसे रिलायबल एविडेंस। मैं ये नहीं बोल ऑब्जर्वेशन में भी दिक्कतें होती है, लेकिन कंपेयर करूं तो ऑब्जर्वेशन बहुत रिलायबल एविडेंस देता है, it gives very reliable evidence. ठीक है, यहाँ पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है दोस्तों, लेकिन उन्होंने विजुअल एविडेंस को इंपॉर्टेंस दिया, बोले रिलायबल एविडेंस तो आपको ऑब्जर्व मिलता है। ओवरऑल, ओवरऑल क्वालिटी अगर देखें तो इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट्स भी बहुत प्यारी चीज है, बहुत अच्छी चीज है। यहाँ पे क्लोज फाइट था दोनों के बीच में, लेकिन मैं बोलूंगा रिलायबिलिटी में ऑब्जर्वेशन इज बेटर, ऑब्जर्वेशन ज्यादा बेहतर है। ठीक है, आइए दोस्तों नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं case scenario number, case scenario number अगर हम लोग टू की बात करें दोस्तों, आइए यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन है, क्वेश्चन है examination and evaluation of internal controls is dispensable. मैं बोले इंटरनल कंट्रोल्स को तो स्टडी करना ही पड़ता है, इंटरनल कंट्रोल स्टडी करना ही पड़ता है, एग्जामिन करना ही पड़ता है। It provides him necessary comfort, भाई ओवरऑल इंफॉर्मेशन कंप्लीट है ना, एक्यूरेट है ना, वो हमको पता चलता है। Review of internal controls will not enable him. Review of internal control से क्या नहीं पता चलेगा, क्या नहीं, नॉट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, क्या नहीं पता चलेगा। ठीक है, कहां कहां गलतियां हो सकती है, ये नॉट पूछा है दोस्तों, कहां कहां गलतियां हो सकती है, सही लग रहा है भाई। इंटरनल कंट्रोल हमको पता चलेंगे तो हमको समझे कहां कहां गलती हो सकती है, कहां कहां पे नहीं हो सकती है। इंटरनल कंट्रोल अच्छे होंगे तो हमको समझ में आता है इंटरनल ऑडिटर बराबर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, सिस्टम्स को ठीक, गलतियां निकाल के उसको ठीक रख रहा है ना। ठीक है, तो ये भी समझ में आता है कौन से एडमिनिस्ट्रेटिव, कोई अगर, अगर human being based manual controls है, मैनुअल कंट्रोल्स है तो एचआर फंक्शन इंपॉर्टेंट बन जाता है, एम्प्लॉयज को कैसे मैनेज करते हैं वो कंट्रोल इंपॉर्टेंट बन जाता है। ये भी समझ में आता है कौन से कंट्रोल इंपॉर्टेंट है, उसको सपोर्ट करने के लिए HR function, administrative, administrative control मतलब एम्प्लॉय से रिलेटेड कंट्रोल्स, ऑफिस के कंट्रोल्स उसको बोलते हैं। कभी-कभी समझ में आता है कि भाई ह्यूमन कंट्रोल्स इंपॉर्टेंट है, मैनुअल कंट्रोल्स इंपॉर्टेंट है, उसके लिए एचआर कंट्रोल्स इंपॉर्टेंट है, हाँ ये भी सही है। ओपिनियन नीड्स मॉडिफिकेशन, सही बात है। टेस्ट ऑफ कंट्रोल से कंट्रोल अच्छे है कि बुरे ये समझ में आता है, आगे जाके गलती कम होगी कि ज्यादा होगी वो समझ में आता है। ओपिनियन मॉडिफाई करना कि नहीं, देखो टेस्ट ऑफ कंट्रोल में फोकस सिर्फ इंटरनल कंट्रोल सिस्टम पे, लेकिन हमको ओपिनियन इंटरनल कंट्रोल्स पे नहीं देना है, हमको तो सब्सटैंटिव प्रोसेस परफॉर्म करके फाइनेंशियल आइटम्स को चेक करके बताना है are they free from material misstatement.
ठीक है। सब्सटैंटिव ऑडिट प्रोसेस जब परफॉर्म करेंगे, मटेरियल ट्रांजैक्शन बैलेंस डिस्क्लोजर को जब हम चेक करेंगे, तब हमको पता चलेगा कि whether all material items are free from material misstatement, तब हम लोग ओपिनियन जनरेट कर पाएंगे। ओपिनियन जनरेट करने के लिए सब्सटैंटिव प्रोसीजर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल नहीं। तो वहां पे मतलब कि कौन सी चीज में मदद नहीं होगा, ओपिनियन बनाने में कोई मदद नहीं होगी, क्योंकि ओपिनियन बनाना है तो सब्सटैंटिव ऑडिट प्रोसीजर आपको काम आएगा दोस्तों। आई होप आपके दिमाग में क्लैरिटी है। फिर इनका कहना है कि भाई इतनी प्रॉब्लम्स है, ये लोग बैंक रिकंसिलेशन नहीं बनाते, ये प्रॉब्लम है, ठीक है। ये लोग परचेस ऑर्डर को बराबर नंबरिंग नहीं कर रहे, अरे भाई प्री नंबरिंग नहीं है, कहां कोई मिसिंग चला जाए पता नहीं चलेगा, ये प्रॉब्लम है। वेज शीट कोई चेक नहीं करता, ये प्रॉब्लम है, करेक्ट। बड़े बड़े कैश इन ट्रांजिट का इंश्योरेंस नहीं है, ये प्रॉब्लम है। ये जो प्रॉब्लम है, उनका कहना है कि ये ये जो प्रॉब्लम्स है, दीज आर डेफिशिएंसीज, क्या ये सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी है या फिर अदर डेफिशिएंसी है? सारी डेफिशिएंसी बहुत बड़ी बड़ी है दोस्तों, सारी की सारी डेफिशिएंसी बहुत बड़ी डेफिशिएंसी दोस्तों, ठीक है। तो ये डेफिशिएंसी, ये डेफिशिएंसी डेफिनेटली तौर पे ये बड़ी डेफिशिएंसी है, सारी की सारी डेफिशिएंसी बड़ी है। अब अगर आप देखेंगे सी ऑप्शन सबको कवर कर लिया, रिकंसिलेशन नहीं बनाना ये भी सिग्निफिकेंट है, परचेस ऑर्डर की सीक्वेंस बराबर नहीं है ये भी सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी है, वेज शीट को वेरीफाई नहीं कर रहे ये भी सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी है, इंश्योरेंस नहीं लिया क्या है ये भी सिग्निफिकेंट है। तो सारे के सारे बड़े डेफिशिएंसी है। सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी का स्पेसिफिक मतलब होता है जिसके वजह से बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है गलती होने की और बड़े अमाउंट की गलती हो सकती है। ये सभी डेफिशिएंसी की वजह से बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है गलती होने की और बहुत बड़ी गलती हो सकती है, ठीक है। आई होप दोस्तों आपके दिमाग में क्लैरिटी है। अगर आपको जिसमें अलग चाहते तो मुझे बताइएगा। नाउ आइए अगला बार, which of the following is most appropriate regarding auditors responsibility in accordance with SA 265? Most appropriate, कौन सी बात मोस्ट अप्रोप्रिएट है ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर, ठीक है। इनको सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी कम्युनिकेट करना है, बिल्कुल सही है, करना पड़ता है। इनको सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी कम्युनिकेट करना है, कंपेयर करो, उसका पोटेंशियल इफेक्ट भी बताना पड़ता है, बिल्कुल बताना पड़ता है, ठीक है। फिर हमको अगले ऑप्शन में लिखा है हमको ओपिनियन देना पड़ता है इंटरनल कंट्रोल्स पे, बिल्कुल गलत, नहीं देना पड़ता है ओपिनियन हमको, इंटरनल कंट्रोल पे थोड़ी ओपिनियन देना है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे ओपिनियन देना पड़ता है, ठीक है। हमको डेफिशिएंसी कम्युनिकेट करना चाहिए, उसका इफेक्ट बताना चाहिए, इतना इतनी इंफॉर्मेशन देनी चाहिए कि लोग समझे इसका इंपैक्ट क्या है। ये सबसे सही है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए थोड़ा आधा अधूरा था, बी भी आधा अधूरा था, डी, इसलिए आप ऑप्शंस को कंपेयर करिए, ऑप्शंस को कंपेयर करिए। डी में पूरी चीजें हैं, सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी का डिस्क्रिप्शन देना चाहिए, उसका क्या इफेक्ट हो सकता है, कितने करोड़ की गलती हो सकती है वो आपको देना चाहिए, और सफिशिएंट इंफॉर्मेशन देना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कौन से कौन से इनकम अफेक्टेड है उसका क्या अमाउंट है, कौन से कौन से एक्सपेंस अफेक्टेड है उसका क्या अमाउंट है, एसेट लाइबिलिटी का क्या अमाउंट है, एसेट लाइबिलिटी क्या अमाउंट है, ये सारी चीजें।
ठीक है। ये सा, दोस्तों ये सारी ये दोस्तों ये सारी चीजें आपको बता बतानी पड़ती है जब आप कम्युनिकेशन करते हो। ये सारी चीजें इंक्लूड है ऑप्शन नंबर डी में, तो डी आपका सही आंसर दोस्तों। आइए नाउ दोस्तों 10 हमारे एमसीक्यू खत्म हो चुके हैं, अराउंड 50 एमसीक्यू हम लोग टारगेट कर रहे हैं अभी। आइए फटाफट, अब छोटे छोटे एमसीक्यूज है, जनरल एमसीक्यूज है दोस्तों। लेट्स सी नाउ, बहुत ही प्यारा, बहुत प्यारा केस है, मजा आ गया पढ़ गया, मजा आ गया, बहुत मजा आया मेरे को पढ़ के। मैं आपको बताऊं क्या केस है। दो दो फर्म्स है, दो फर्म्स है, एक है वेलस्टार होम्स, एक वेलस्टार होम्स करके है और एक वेलस्टार स्टोर्स करके है। वेलस्टार होम्स करके और वेलस्टार स्टोर्स करके दो है, ठीक है। कॉमन पार्टनर्स है, मतलब एक ही एक ही फैमिली या एक ही ग्रुप के दो फर्म्स है। अब इन्होंने क्या किया, कुछ खर्चे कुछ खर्चे आपके स्टोर्स के खर्चे, स्टोर्स के खर्चे गलती से होम्स में डाल दिए, एक फर्म के खर्चे दूसरे फर्म में डाल दिए। अब वो पूछ रहे कौन से असर्शन पे इंपैक्ट है, कौन से असर्शन पे इंपैक्ट है। दोस्तों बहुत कमाल की चीज है, मतलब होम्स के अंदर खर्चे डाले हैं, उसके खर्चे है ही नहीं, ये उसके खर्चे ही नहीं है, ठीक है। गलती से एक जगह खर्चे चले जा रहे हैं जो उसके है ही नहीं, और एक जगह से खर्चे गायब हो जा रहे हैं। अब वो पूछ रहे, देखो जहां से खर्चे गायब हो रहे हैं, अगर वो बोलते, अगर हम स्टोर्स, स्टार स्टोर्स की बात करें, जहां से खर्चे गायब हो गए उसके कौन से असर्शन में प्रॉब्लम है, तो उसके कंप्लीटनेस में प्रॉब्लम है। और जहां खर्चे बुक हो रहे हो, अरे भाई वो उसके कोई रियल खर्चे है ही नहीं, उसके खर्चे ही नहीं है वो, इट इज, तो भाई उसके खर्चे ही नहीं है, ऐसा कोई खर्चा होम्स के बिजनेस में हुआ ही नहीं है, मतलब ऑकरेंस में प्रॉब्लम है। तो वो पूछेंगे कि दोनों फर्म में कौन से असर्शन पे इंपैक्ट हो रहा है। जो फर्म से खर्चे गायब हो जा रहे हैं उसके कंप्लीटनेस में प्रॉब्लम है, और जो फर्म में खर्चे पहुंच जा रहे हैं, अरे उसके तो खर्चे है ही नहीं, वो रियल एक्सपेंडिचर नहीं है, उसके ऑकरेंस में प्रॉब्लम है, उसके ऑकरेंस में प्रॉब्लम है दोस्तों। तो दोस्तों यहां पे अगर मैं बात करूं तो यहां पे इन्होंने पूछा है कि जहां पे खर्चे पहुंच रहे हैं उसके कौन से असर्शन में प्रॉब्लम है। तो जहां पे खर्चे पहुंच रहे हैं दोस्तों, ठीक है, उसके वो खर्चे ही नहीं है, उसके लिए कोई रियल एक्सपेंस ही नहीं है, वो उसके ऑकरेंस में प्रॉब्लम है। अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, बड़ा प्यारा केस था दोस्तों। हर केस को एंजॉय करिए, टेंशन मत लीजिए। हर केस को, आपको हर केस को एंजॉय करना है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। क्या सीखने को मिल रहा है वो आप देखिए, जितना आप सीखते जाएंगे बेहतर बनते जाएंगे, एग्जाम और उतना प्यारा जाएगा। आप ये सोच के चल दे, सोचो इसमें से कुछ ना कुछ आ जाएगा, इसमें से 10 मार्क का उतर जाएगा, ये सोचकर आपने पढ़ना चाहिए, तो पढ़ने में मजा ही अलग आता है। आइए दोस्तों अब अगला है।
ठीक है, एक कंपनी के बारे में बोला है जो कंपनी एकदम खाती पीती है, बहुत ही बढ़िया कर रही है, हैंडसम प्रॉफिट्स बहुत बढ़िया कर रही है, हैंडसम प्रॉफिट्स ये लोग कमा रहे दोस्तों, handsome profit since last many years, जबरदस्त प्रॉफिट कमा रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक्सपांशन के बारे में सोच रहे हैं, इनको पैसा भी मिल रहा है बैंक से, इनको पैसा ही मिल रहा है, बहुत बढ़िया धंधा चल रहा है, सब लोग पैसा देने को भी तैयार है, एक्सपांशन चल रहा है। गोइंग कंसर्न मतलब कैसा है बताइए। अरे भाई गोइंग कंसर्न एकदम हट्टा कट्टा मुस्टंडा है, गोइंग कंसर्न की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी में बोला है कैश फ्लो फोरकास्ट चेक करना चाहिए। भाई क्यों चेक करना चाहिए, गोइंग कंसर्न पे कोई खतरा ही नहीं है, ये आंसर नहीं है। ऑप्शन नंबर बी के अंदर बोला है डिटेल में चेक करना पड़ेगा गोइंग, क्यों चेक करना पड़ेगा डिटेल में, कोई जरूरत ही नहीं है। ठीक है, हम लोग मैनेजमेंट के असेसमेंट स्किप कर देंगे। अरे भाई अगर मैनेजमेंट ने गोइंग कंसर्न असेसमेंट बनाया तो देख लेंगे ना, ठीक है, सीधा छोड़ देना ऐसा। अगर उन्होंने मैनेजमेंट की जिम्मेदारी है अपना गोइंग कंसर्न असेस करने का, गोइंग कंसर्न का असेसमेंट फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाना मैनेजमेंट की जिम्मेदारी, बनाया हो तो देख लेंगे। सबसे बेस्ट आंसर है डिटेल्ड इवैल्यूएशन परफॉर्म करने की जरूरत ही नहीं है। क्या बढ़िया क्वेश्चन है भाई, सब कुछ सब कुछ एकदम कुशल मंगल चल रहा है तो आपको गोइंग कंसर्न का डिटेल्ड एनालिसिस करने की जरूरत नहीं है। ऐसे 570 में दोस्तों हम डिस्कस करते हैं तीन स्टेप है, इवेंट्स एंड कंडीशन है तो एडिशनल प्रोसीजर परफॉर्म करो और फिर आप कंक्लूजन पे जाइए, and then you have to go for conclusion. यहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है दोस्तों कंक्लूजन, ठीक है, यहाँ पे गोइंग का कोई दिक्कत ही नहीं है, डिटेल में जाने की जरूरत ही नहीं है दोस्तों। ठीक है, अब यहाँ पे अगला केस आइए दोस्तों, ही हैज टेकन, भाई साहब ये बैंक का ऑडिट करना चाहता है, बैंक का ऑडिट, ये एक ब्रांच का ऑडिट करना चाहता है और वहीं से, ठीक है, उसने 75 लाख का लोन लिया हुआ है। कौन सा थ्रेट है बताओ, कौन सा थ्रेट है, ठीक है, जिसका तुम ऑडिट करना चाहते हो वहीं से आपने लोन लिया हुआ है। डिस्क्वालिफिकेशन की बात नहीं कर रहे दोस्तों, थ्रेट की बात कर रहे हैं। ठीक है, पांच तरह के आपके थ्रेट्स है, interest threats, I am fair करके शॉर्टकट है, I for interest, self interest, family tree कोई जान पहचान की बात है, बिल्कुल नहीं। एडवोकेसी, एडवोकेसी की बात है जब मल्टीपल असाइनमेंट करते हैं और फिर कैसे दोनों असाइनमेंट को बैलेंस करूं, एक तरफ तारीफ करनी है एक तरफ चेकिंग करनी है, तो एडवोकेसी का प्रॉब्लम है। खुद का काम चेक कर रहे रिव्यू, इंटिमिडेशन ऐसा भी नहीं है। इंटरेस्ट, खुद का फाइनेंशियल बेनिफिट जुड़ा हुआ है, जब आप लोन, भारी लोन का लेन देन करते तो खुद का इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है दोस्तों। इसका आंसर है बी, सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट। इसका आंसर है बी, सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट। आइए दोस्तों, ठीक है, अगले अगले इसके ऊपर हम लोग जाते हैं। नेक्स्ट अगर हम अगले इस पे जाएंगे, एक मिनट दोस्तों।
अगर मैं अगले इसकी बात करूं, ठीक है, कि management is not internal auditor, internal auditor कुछ गलतियां बता रहे, मैनेजमेंट बिल्कुल सीरियस नहीं है। इंटरनल ऑडिटर तो का ना काम ही है बोलना, बोलता रहता है इंटरनल ऑडिटर, उसका तो काम ही है बोलना, दुनिया भर के, इसका तो काम ही है बोलना, दुनिया भर की चीजें इंटरनल ऑडिटर करता रहता है, दुनिया भर की चीजें इंटरनल ऑडिटर करता रहता है, क्या टाइम पास, क्या देखना बोलना है, क्या देखना इस, क्या करना है इन सब चीजों को लेकर, ठीक है। तो वो कुछ इंटरनल ऑडिटर के ऊपर ध्यान नहीं दे रहा। फिर इन्होंने, ठीक है, कुछ ट्रांजैक्शंस नॉट डिस्क्लोज, मैनेजमेंट ने कुछ चीजों को डिस्क्लोज नहीं किया, लेकिन ही हैज एसिडियसली, भाई साहब क्या वोकैबुलरी है, शशि थरूर है ये तो, शशि थरूर है भाई, ठीक है। एसिडियसली, एसिडियसली मेरे को जाना पड़ा गूगल पे सर्च करना पड़ा क्या है, तो बोले केयरफुली, इसने केयरफुली, मैनेजमेंट ने तो कुछ इंफॉर्मेशन नहीं बताई थी, इसने केयरफुली दो तीन जगह से इंफॉर्मेशन देखा, एनुअल रिपोर्ट देखी, पास्ट एनुअल रिपोर्ट देखी पास्ट की, एमसीए के पोर्टल पे गया और उसने रिलेटेड पार्टी को ढूंढ के निकाला। ये जो अप, ठीक है, ये जो सिचुएशन है, ये जो उसकी अप्रोच है, ये उसकी कौन सी क्वालिटी बात है। बेसिकली सिचुएशन ये है कि मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन नहीं बता रही थी, कम बता रही थी, लेकिन ये बंदा जाकर, ठीक है, शेर के मुंह में से, ठीक है, जान बचाता है, गलती निकाल के लाता है, ये जाके, ठीक है, गलती जो निकाल कर लाता है, तो ये कौन सी क्वालिटी है उसकी, कौन सी क्वालिटी है, ठीक है। ऑब्जेक्टिविटी मतलब अनबायस्ड है ना, पर्सनल रिलेशन वाले को आजू बाजू रखना, ये नहीं लग रहा, प्रोफेशनल नॉलेज, इंडिपेंडेंट है कि स्केप्टिज्म, कोई रिलेशन आपस में रिलेशन का तो कुछ है ही नहीं। ये बंदा बहुत केयरफुली काम कर रहा है, ये बंदा बहुत केयरफुली कर रहा है, ये बहुत बंदा अलर्ट रह के काम कर रहा है, क्वेश्चनिंग क्रॉस क्वेश्चनिंग करके, ठीक है, इंफॉर्मेशन को चेक रीचेक करके आगे बढ़ रहा है। इसको हम लोग प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म बोलेंगे दोस्तों। This is a case of professional scepticism. तो ये प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म का केस है दोस्तों, ठीक है। आइए, you have been appointed, you have been appointed as statutory auditor of a company for the first time. आगे आते हैं तो बहुत प्यारा था दोस्तों, ये केयरफुली काम कर रहा है, मतलब अलर्ट रहकर काम कर रहा है, चेक रीचेक क्रॉस चेक कर रहा है। जब अलर्ट रह काम करता है, इज प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म। अगर हम बात करते हैं, you have been appointed statutory auditor of a company for the first time, it has been very important understand the company and its environment. आप कंपनी और इसके एनवायरनमेंट, आप आप किसी भी कंपनी में आप जाते हो, you to understand entity and its environment including internal control system, ठीक है। तो कौन सी चीजें, कौन सी चीजें, which of the following activities are not expected, समझने के लिए क्या करो, कौन सी चीज करने की जरूरत नहीं है। आप उनका डेट स्ट्रक्चरिंग समझना चाहते हो, ठीक है, अकाउंटिंग पॉलिसी ठीक है, बिजनेस रिस्क ठीक है, आप वैल्यूएशन ऑफ ट्रेड रिसीवेबल।
अंडरस्टैंडिंग एंटिटी एंड एनवायरनमेंट, तो उनके डेट स्ट्रक्चर समझना उसमें आता है, अकाउंटिंग पॉलिसी समझना उसमें आता है, बिजनेस रिस्क को समझना उसमें आता है, ठीक है। Understanding entity and environment including internal control system, ये स्पेसिफिक डेटर का वैल्यू चेक करना ये उसमें नहीं आता है। यहाँ पे सिंपल बोला हुआ है कि अगर आपको समझना है अंडरस्टैंडिंग एंटिटी एंड एनवायरनमेंट, कौन सी चीजें काम आएगी, ए बी सी काम आएगी, ओवरऑल इंडस्ट्री और धंधे की अंडरस्टैंडिंग के लिए ये चीजें काम आएगी। अब एग्जैक्टली ट्रेड रिसीवेबल में वैल्यू कैसे किया है ये उसमें काम नहीं आने वाला, ये उतना रेलेवेंट नहीं है, ये उतना रेलेवेंट नहीं है दोस्तों। पहले तीन बहुत रेलेवेंट है, आखिरी वाला इतना रेलेवेंट नहीं है। इन्होंने यही पूछा था नॉट एक्सपेक्टेड, तो ये जो आखिरी वाला है ये बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं है। ये जो आखिरी वाली चीज है ये बिल्कुल रेलेवेंट नहीं, अंडरस्टैंडिंग के लिए इतनी अच्छी नहीं है as compare to odd man out. दोस्तों अगर आप ऑड मैन आउट करोगे आपको फील आ जाएगा, इसलिए ऑप्शंस को रीड करना, ऑप्शंस को रीड करना, सिमिलर ऑप्शन ढूंढ के निकालना, ऑड ढूंढ के निकालना जरूरी है। दोस्तों RTP के सारे केसेस हो गए, RTP के सारे केस हो गए दोस्तों। आइए एमटीपी के ऊपर आइए, एमटीपी के ऊपर आइए। एमटीपी का पहला केस है दोस्तों, उसके ऊपर आइए, ठीक है। मैं तो सीधा एमसीक्यू क्वेश्चन के ऊपर, यहाँ पे इन्होंने कुछ अकाउंटिंग इनकम की बात की और कुछ टैक्सेबल इनकम की बात की। अब अकाउंटिंग इनकम और टैक्सेबल इनकम आप कंपेयर करते हो ए एस ट्वेंटी टू में डेफर्ड टैक्सेस के अंदर, ठीक है, डेफर्ड टैक्सेस के अंदर। अब यहाँ पे ये बोल रहे हैं, ठीक है, चार में से दो ऑप्शन में तो ए एस ट्वेंटी नाइन डाल दिया, तो ऐसे ही दो गलत हो गए, बचे ए एस ट्वेंटी, कौन सा सही है? अब ऑप्शन कंपेयर करो, मैं एक में डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी लिखा है, एक में डेफर्ड टैक्स एसेट लिखा हुआ है। बस अपने को ये पता लगाना है कि केस में जो सिचुएशन है उससे डीटीए बनता है कि डीटीएल बनता है। भाई जय सर को बुलाना पड़ेगा, तो ए एस ट्वेंटी टू की बात आ गई। आइए दोस्तों, बहुत सिंपल है, ठीक है, ये बात लिखी हुई है, एकदम सिंपल बात लिखी हुई है। यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है दोस्तों कि जो बुक का डेप्रिसिएशन है वो ज्यादा है और इनकम का, इनकम टैक्स का डेप्रिसिएशन कम है। बुक का डेप्रिसिएशन ज्यादा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डेप्रिसिएशन ज्यादा है और इनकम टैक्स में कम है। तो बहुत सिंपल है, इनकम टैक्स वाले क्या कर रहे हैं अपने को देखना है। इनकम टैक्स वाले कम डेप्रिसिएशन दे रहे हैं, कम डेप्रिसिएशन दे रहे हैं, ठीक है, मतलब इनकम टैक्स वाले मुझे टैक्स, मुझे खर्चे का पूरा बेनिफिट नहीं दे रहे, इनकम टैक्स वाले मुझे बेनिफिट नहीं दे रहे, ठीक है, लेकिन ये बेनिफिट वो आगे जाकर मुझे कभी ना कभी देंगे। ये टेम्पररी डिफरेंस है, डेप्रिसिएशन का मिसमैच है, टेम्पररी डिफरेंस है। इनकम टैक्स वाले आज मुझे, ठीक है, डेप्रिसिएशन का बेनिफिट नहीं दे रहे, आगे जाके कभी ना कभी मिलेगा, ठीक है, खर्चे का बेनिफिट मुझे आगे जाके कहीं तो भी मिलेगा। This is deferred tax asset. जब आगे जाके आपको बेनिफिट मिलता है तो वो डेफर्ड टैक्स एसेट है दोस्तों। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी, इसका आंसर दोस्तों आएगा option B, deferred tax asset. बड़ा प्यारा सा था, इंटरेस्टिंग सा था दोस्तों।
आइए, अब बड़ी प्यारी चीज है, इन्होंने एक सॉफ्टवेयर खरीदा और सॉफ्टवेयर के साथ में सीडी खरीदा, मतलब सीडी भी आई, सॉफ्टवेयर पुराने जमाने की बात है, इन्होंने एक सॉफ्टवेयर खरीदा और सॉफ्टवेयर सीडी के ऊपर आया। सीडी, आपने सीडी देखा होगा ना भाई, सीडी कभी देखा होगा ना भाई, सीडी गोल गोल सीडी होती है सीडी, ठीक है, कॉम्पैक्ट डिस्क बोलते हैं सीडी। तो अभी यहाँ पे पूछा हुआ है कि इसकी अकाउंटिंग कैसे होनी चाहिए। ए एस ट्वेंटी सिक्स लगता है दोस्तों, और ए एस ट्वेंटी सिक्स बोलता है कि अगर एसेट का मेन कैरेक्टरिस्टिक इंटेंजिबल है, software is a intangible thing, software एक इंटेंजिबल चीज है और वो आया सीडी के ऊपर है, तो अब इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा? क्या हम जो भी कॉस्ट लगी हमको सॉफ्टवेयर की और थोड़ी सी कॉस्ट सीडी की है, क्या सबको हम इंटेंजिबल बोल देंगे? क्या सबको हम इंटेंजिबल बोल देंगे? क्या सबको टेंजिबल बोल देंगे कि सॉफ्टवेयर को इंटेंजिबल और सीडी को टेंजिबल बोलेंगे? ठीक है, तो दोस्तों एस ट्वेंटी सिक्स में बोला हुआ है जब आप इंटेंजिबल एसेट खरीदते हो या बनाते हो, ठीक है, तो आपको मेन आपको देखना है कि मेन खरीदते हो तो साथ में साथ में छोटा मोटा साथ में छोटा मोटा आपका टेंजिबल कॉस्ट भी हो सकता है, लेकिन वो एसेट की वैल्यू सीडी की वजह से नहीं है, एसेट की वैल्यू सॉफ्टवेयर की वजह से है। तो ऐसे केस में जब जब इंटेंजिबल एसेट का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है तो उसके साथ आने वाले छोटे मोटे टेंजिबल कॉस्ट को भी इंटेंजिबल के साथ ही हम लोग कैपिटलाइज करते हैं ए एस ट्वेंटी सिक्स के अंदर, ठीक है। तो कंपनी कंपनी इसको एक साथ कैपिटलाइज कर रही है, कंपनी इसको एक साथ कैपिटलाइज करे दोस्तों, तो कंपनी का ट्रीटमेंट बिल्कुल सही है। कंपनी दोनों को कंपनी दोनों को इंटेंजिबल एसेट ट्रीट कर रही है। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं, एमसीक्यू क्वेश्चन और ऑप्शंस ही आपने पढ़ लेना, मेन केस स्टडी पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ती। और ये इंटेलिजेंस जब आपको आ गया, ये जो कमांड आपको आ जाए दोस्तों, ठीक है, ये ये अगर आपको कमांड आ जाए दोस्तों तो बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। तो दोस्तों ठीक है, डेफिनेटली आप लोग जब भी आंसर देना चाहे बीच में बीच में दीजिए। मैं स्पीड को क्या है, मैं स्पीड को मेंटेन करना चाहता हूँ, ठीक है, स्पीड कम नहीं करना आता, इसलिए मैं बहुत ज्यादा इंटरेक्शन नहीं कर रहा दोस्तों, क्योंकि मुझे पता है ये वीडियो आप बाद में भी जरूर देखेंगे, बाद में भी देखेंगे, बार बार आप देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। आइए दोस्तों, फिर तो यहाँ पे एक साथ उसको इंटेंजिबल एसेट सॉफ्टवेयर के अंदर ही कॉस्ट को इंक्लूड कर रहे हो, बिल्कुल प्रॉपर है। डिस्क्रिपेंसी नोटिस हुई है, बहुत ही प्यारी चीज, बहुत प्यारी चीज। यहाँ पे इनका कहना है, इनका कहना है यहाँ पे, इनका यहाँ पे कहना है कि इस साल ऐसा देखा, ऐसा देखा गया कि बहुत सारे फिक्स एसेट को एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में लेके गया गया, लेकर गए वो लोग, लेकिन फिक्स एसेट रिकॉर्ड्स में, फिक्स एसेट रिकॉर्ड्स में उसको बराबर उन्होंने एडजस्ट नहीं किया, और फिर कुछ फिक्स एसेट को स्क्रैप कर दिया, डिस्पोज कर दिया, लेकिन वो भी फिक्स एसेट रजिस्टर में बराबर उन्होंने नहीं किया, बराबर उसको एडजस्ट नहीं किया था।
अब जब फिजिकल वेरिफिकेशन में अचानक बहुत डिफरेंस आने लगा तो डिस्क्रिपेंसी मिली, तो उन्होंने डिस्क्रिपेंसी को एडजस्ट कर दिया, बराबर उसको ठीक कर दिया, तो डिस्क्रिपेंसीज को ठीक कर दिया दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे मुद्दा यह है कि फिक्स एसेट रजिस्टर्स में प्रॉब्लम थे, फिजिकल वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम्स मिले और वो ठीक हो गया। अब मुझे बताइए कि अगर वो प्रॉब्लम ठीक कर लेते तो क्या हम मॉडिफाई करेंगे? क्या हम मॉडिफाई नहीं करेंगे, हमको मॉडिफाई करने की जरूरत नहीं है। क्या ये मिसस्टेटमेंट, क्या ये अन, मतलब क्या ये मिसस्टेटमेंट? नहीं भाई, उन्होंने तो सब रेक्टिफाई कर दिया। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आज कोई मिसस्टेटमेंट नहीं है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आज कोई मिसस्टेटमेंट नहीं है। तो दोस्तों ये इन्होंने जो भी डिफरेंस था उसको ठीक कर दिया, ठीक है। तो बेसिकली फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आज के डेट में कोई मिसस्टेटमेंट नहीं है, कोई ओपिनियन मॉडिफाई करने की जरूरत नहीं है। क्या छोड़ देंगे, कुछ भी नहीं करेंगे? एक इसमें लिखा हुआ है बस, अब और कुछ करने की जरूरत नहीं है। दूसरे इसमें ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है, स्पेसिफिक रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी इस बात की। अब यहां पे बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं, भाई कुछ करने की जरूरत नहीं, कुछ करना पड़ेगा। कारो कारो कंपनीज ऑडिटर रिपोर्ट ऑर्डर, उसका जो क्लॉज वन है वहां बताना पड़ता है फिजिकल वेरिफिकेशन हुआ तो उसमें कोई डिस्क्रिपेंसी निकली क्या, कोई डिस्क्रिपेंसी निकली क्या, और अगर डिस्क्रिपेंसी मटेरियल निकली है तो उसके बारे में बताओ। तो कारों में रिपोर्टिंग करनी पड़ती है। बी और सी क्लोज थे, कुछ नहीं करना, ये गलत जवाब हो जाएगा। कारों में रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी दोस्तों, क्लॉज वन में फिक्स एसेट की रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, स्पेसिफिक रिपोर्टिंग, इसलिए बी, बी इसका सही आंसर दोस्तों, बी इसका सही आंसर है। बहुत इंटरेस्टिंग था। वापस ये लोग रिकॉर्ड्स बराबर बराबर मेंटेन नहीं कर पाए, मेंटेन नहीं किया था इन्होंने, फिजिकल वेरिफिकेशन किया, डिफरेंस मिला, फिर गलती मिली, फिर रेक्टिफिकेशन किया। आज के डेट में कोई मिसस्टेटमेंट नहीं है, कोई मॉडिफाई करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी नहीं करेंगे ऐसा नहीं बोल सकते, कारों में रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, इसलिए क्योंकि कारों में रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, बी आंसर इज बेटर. माना मॉडिफाई नहीं करना है, माना मॉडिफाई नहीं करना है, लेकिन कारों में तो बातें बतानी पड़ेगी, ठीक है। यहां पे, यहां पे आइए दोस्तों, यहां पे अब इनके रेवेन्यू की बात की है। इनके रेवेन्यू में ये रेवेन्यू है, ठीक है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, 45 करोड़ का स्टूडेंट फीस कमाते हैं, 45, 45 करोड़ का, 45 करोड़ का दोस्तों स्टूडेंट फीस कमाते, पांच करोड़, पांच करोड़ का सेल ऑफ बुक से कमाते, 45 करोड़ का स्टूडेंट फीस, 5 करोड़ ये सेल ऑफ बुक से कमाते दोस्तों, तो हो गया टोटल 50। और इसके बाद में 10 लाख का इंटरेस्ट है। तो ऐसा है दोस्तों, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में जाना चाहिए forty, fifty crore, fifty crore, notes to accounts में ब्रेकअप जाना चाहिए कि फीस से कमाए 45 करोड़ और सेल ऑफ बुक से कमाए 5 करोड़, और आपका जो 10 लाख का इंटरेस्ट इनकम है ये अदर इनकम में जाना चाहिए, ये अदर इनकम में जाना चाहिए।
तो भाई थोड़ा सा शेड्यूल 3 का नॉलेज है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप अगर revenue from operation, revenue from operation 50 crore बिल्कुल सही है। अब ए और बी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 50 करोड़, लेकिन ए और डी में ऐसा लिखा है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 50 करोड़, दोनों में से, लेकिन डी में ऐसा लिखा है 50 करोड़, तो बताओ और नोट्स टू अकाउंट्स में ब्रेकअप दो कि इस फीस से कितना मिला और सेल ऑफ बुक से कितना मिला। ये आंसर ज्यादा परफेक्ट है, ए और डी से ये आंसर ज्यादा परफेक्ट है दोस्तों। तो यहाँ पे आंसर आपका जो रहेगा it is going to be D, D आपका आंसर रहेगा दोस्तों। तो आप देखिए क्या आप क्या क्या सीख, देखो ये लर्निंग आप बनाइए, लर्निंग बनाइए जिसके अंदर ज्यादा चीजें इंक्लूड होती है, जनरली वो ऑप्शन सही की तरफ जाता है। जनरली मैं बात करूं सही की तरफ जाता है, इसलिए एमसीक्यू क्वेश्चन पढ़ने में, केस से ज्यादा क्वेश्चन पढ़ने में और ऑप्शंस कंपेयर करना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज आपके लिए रहेगी, ठीक है। आइए दोस्तों, कंपनी ने 3 साल की यूजफुल लाइफ ली है, ठीक है। The company has useful life of 3 years. ये यूजफुल लाइफ की जो रिक्वायरमेंट है, क्या ये शेड्यूल 3 में होती है? नहीं, शेड्यूल 3 में तो फॉर्मेट होता है कंपनीज एक्ट में। फिर अगले इसमें लिखा है शेड्यूल 2 में होता है, नॉट प्रिस्क्राइब। तो ऐसा है कि आपके, आपका यूजफुल लाइफ क्या होना चाहिए, आपका यूजफुल लाइफ क्या होना चाहिए, ठीक है, मैक्सिमम यूजफुल लाइफ कितना होना चाहिए, ये आपके शेड्यूल 2 में दिया है दोस्तों, ये शेड्यूल 2 में दिया हुआ है। कंपनीज एक्ट से भी ज्यादा बेहतर आंसर है शेड्यूल 2। शेड्यूल 2 ये परफेक्ट आंसर है, ठीक है। बट आप हमेशा वही फॉलो करो जरूरी नहीं है, आप यूजफुल लाइफ उससे कम भी रख सकते हो, आप यूजफुल लाइफ उससे कम भी कर सकते हो। तो आंसर इज सी दोस्तों। आइए दोस्तों फटाफट फटाफट केस सिनेरियो नंबर 2, हमारा एमटीपी खत्म हो जाएगा, will be through with the MTP, ठीक है। हमारा RTP खत्म हो चुका है दोस्तों, एमटीपी भी हमारा खत्म हो जाएगा। फिर हम लगभग 50 क्वेश्चन करके अभी का आज का सेशन हम, आ, आज का सेशन हम लोग खत्म करेंगे। अगले 50 क्वेश्चन अगले सेशन में हम लोग करेंगे, ठीक है। इससे थोड़ा फ्रेशनेस भी रहेगा, आपका भी फ्रेशनेस, मेरा भी फ्रेशनेस। आइए दोस्तों, यहां पे पूछा हुआ है कि ब्रांच का ऑडिट, ऑडिट ऑफ ब्रांच, ठीक है, ऑडिट ऑफ ब्रांच हो रहा है, ब्रांच का ऑडिट कौन कर सकता है? भाई दोस्तों सेक्शन 143 सबसेक्शन 8 है, इंडिया की ब्रांच है तो जो सेंट्रल प्रिंसिपल ऑडिटर है वो कर सकता है, इंडिया की बाहर की ब्रांच है तो जो फॉरेन प्रोफेशन, इंडिया की ब्रांच है तो आपका मेन ऑडिटर वो कर सकता है। फिर any person is qualified not disqualified, India के बाहर की अगर ब्रांच होगी ना दोस्तों तो वो कौन कर सकता है? मेन ऑडिटर कर सकता है, या फिर person qualified as per foreign laws, ठीक है, एज पर फॉरेन लॉज। यहां पे Now shall be audited either by company auditor or by any other person qualified for appointment, appointment and appointment such under 139. In such in case branch are audited by a person other than company auditor, branch auditor is sent. ठीक है, अब ये इंडिया की ब्रांच है दोस्तों, तो बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। कंपनी का जो ऑडिटर है वो कर सकता है, या फिर कोई भी बंदा जो क्वालिफाइड है ऑडिट करने के लिए under section as per section 141 जो जिसको हम अपॉइंट कर सकते हैं, बिल्कुल सही 139 में वो बंदा कर सकता है। यहाँ पे मतलब ऑप्शन है हमारे पास, बी में ऑप्शन निकाल दिया, ओनली लिख दिया, सी में भी ओनली लिख दिया, यहाँ पे गड़बड़ हो गई। ब्रांच ऑडिटर सीधा मेंबर को रिपोर्ट देगा, यहाँ पे गड़बड़ हो गई। एक ऑप्शन दिया हुआ है इसलिए गलत हो गया, ये एक एक ऑप्शन में गलत हो गया, बोले मेंबर को भेजा गलत हो गया। भाई दो लोग कर सकते हैं, कंपनी का मेन ऑडिटर भी ऑडिट कर सकता है ऐसे ब्रांचेस का, या फिर कोई बंदा जो क्वालिफाइड है, डिस्क्वालिफाइड नहीं है और जो एलिजिबल है फॉर अपॉइंटमेंट अंडर 139 वो। इसका परफेक्ट आंसर दोस्तों ए है। After reading methodology for carrying out branch audits of Mr. D, which of the following statement is likely to be most appropriate? Methodology, उनकी methodology for carrying out, ठीक है दोस्तों क्या बोला है मेथोडोलॉजी के बारे में, आइए मैं आपको बताऊं मेथोडोलॉजी के बारे में क्या बोला इन्होंने। मेथोडोलॉजी के बारे में, मेथोडोलॉजी के बारे, मेथोडोलॉजी के बारे में दोस्तों क्या बोला वो मैं आपको बताऊं, ठीक है। ब्रांच ऑडिटर क्या बोल रहा है, भाई साहब ये जो बड़े-बड़े काम होते हैं ना, ये रिस्क असेसमेंट के काम, ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाने के काम, और रिस्क असेसमेंट स्ट्रेटेजी बनाना, उसके बाद में रिस्क असेसमेंट का, उसके बाद में रिस्क असेसमेंट का काम करना, ये बड़े-बड़े काम बोले प्रिंसिपल ऑडिटर करता है। मैं तो हूँ ब्रांच ऑडिटर, मैं तो सिर्फ ब्रांच ऑडिटर हूँ, मैं क्या करेगा, मैं ये सब कुछ नहीं करेगा, मैं सीधा जाकर सब्सटैंटिव ऑडिट प्रोसीजर लगाऊंगा। क्या इसका ये सोचना सही है? बिल्कुल गलत है। सभी ब्रांच ऑडिटर्स को अपनी खुद की स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी, अपनी खुद की स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी, अपना खुद का रिस्क असेसमेंट करना पड़ेगा, उसके बाद सब्सटेंट, उसके बाद टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स करने होंगे, उसके बाद सब्सटेंटिव ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करना होगा, ठीक है। और उन ये जब पूरे प्रोसेस है इन सब का डॉक्यूमेंटेशन भी मेंटेन करना पड़ेगा। तो ये जो ब्रांच ऑडिटर अजीबोगरीब चीजें सोच रहा है ना, ये जो अजीबोगरीब चीजें सोच रहा है कि मैं तो बस ये वाला काम करूंगा, उसका अप्रोच बिल्कुल गलत है दोस्तों।
ठीक है, ठीक है। Separate separate strategy, separate strategy, separate strategy, risk assessment, materiality not required बोला है, गलत, नॉट रिक्वायर्ड बोला है, गलत, रिक्वायर्ड बोला है, ठीक है, रिक्वायर्ड बोला है, जहां पे रिक्वायर्ड बोला है वो सही होता है। आइडेंटिफाई एंड असेस, फिर डी वाले में क्या लिखा है, तो आपका भाई ब्रांच लेवल पे स्ट्रेटेजी अलग बनेगी, मटेरियलिटी अलग बनेगी, रिस्क असेसमेंट अलग होगा, substantive audit procedure, test of control अलग, सब्सटैंटिव प्रोसीजर अलग होगा, भैया ब्रांच पे अलग होगा सब कुछ, और उसका डॉक्यूमेंटेशन भी अलग मेंटेन होगा। तो भैया ब्रांच वाला अपना काम करता है इंडिपेंडेंटली, प्रिंसिपल वाला अपना, हाँ आपस में तालमेल चलता रहता है, बातचीत चलती रहती है, वो सही है, ठीक है। फिर आइए, तो बड़ा प्यारा था ये भाई, कैसे कैसे, तो ब्रांच ऑडिटर की बात गलत है। अब इन्होंने कुछ रेशियो एनालिसिस किया है, दो ब्रांचेस है, उसका इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो निकाला। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो कैसे निकलता है? आपके न्यूमरेटर में टर्न टर्नओवर होता है दोस्तों, और डिनोमिनेटर में एवरेज इन्वेंट्री होती है। आपके न्यूमरेटर में टर्नओवर है और डिनोमिनेटर में एवरेज इन्वेंट्री दोस्तों। तो यहाँ पे यहाँ पे ब्रांच वन टू एक, अगर मैं ब्रांच ब्रांच वन का टर्नओवर कम होते जा रहा है, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो कम होते जा रहा है, ब्रांच टू का बढ़ता जा रहा है, ठीक है। देखो रेशियो का कम होना, इसका मतलब या तो टर्नओवर कम हो रहा है या तो एवरेज इन्वेंट्री बढ़ रही है। रेशियो कम होना मतलब या तो टर्नओवर कम हो रहा है या तो एवरेज इन्वेंट्री बढ़ रही है, ठीक है, ब्रांच वन में। और रेशियो का बढ़ना, बढ़ना मतलब या तो टर्नओवर बढ़ रहा है या तो एवरेज इन्वेंट्री कम हो रही है, ये ब्रांच टू में हो रहा है, ठीक है। तीन साल का डेटा है। देखो पहले दो ऑप्शन में दोस्तों वो बोल रहे हैं सिर्फ 23 24 को कंपेयर करो, 23 24 कंपेयर करेंगे, ब्रांच वन बहुत ही एक पे है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो, एक पे है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो, मतलब इन्वेंट्री साल भर में कितने बार पलटती है, सिर्फ एक बार, और ब्रांच टू में कितनी पलट रही है, दस बार। किसका रेशियो अच्छा है, दस का। इन्वेंट्री दस बार पलट रही है, टर्नओवर दस गुना इन्वेंट्री के मुकाबले, दस बार इन्वेंट्री पूरी बिक जाती है, इसका मतलब है दस बार बिक जाती है। यहां पे उन्होंने पूछा है कौन से ब्रांच में फास्टर काम हो रहा है, ब्रांच वन या टू में। भाई टू का इन्वेंट्री तुमने टर्नओवर रेशियो देखा क्या दस का, ब्रांच टू में फास्टर का, ठीक है। एक मिनट दोस्तों, किसकी इन्वेंट्री फटाफट बिक रही है, ठीक है, एक मिनट दोस्तों, एक मिनट, सिर्फ मुझे एक मिनट दीजिए, गिव मी अ मिनट। आप सही आंसर क्या है सोचिए जरा।
को यहाँ पे एक्चुअली एमटीपी इन्होंने बोला है कि 2023-24 में आप देखिए ब्रांच वन सिर्फ एक का है, मतलब धीरे धीरे इन्वेंट्री बिक रही है। ब्रांच टू में दस है, मतलब फास्ट बिक रही है। ब्रांच टू में फास्ट इन्वेंट्री बिक रही है एज कंपेयर टू वन। दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूं इंस्टीट्यूट के आंसर, आईसीआई ने आईसीआई ने ए को आंसर दिया है, जबकि मुझे एकदम कॉन्फिडेंस है कि बी आंसर है दोस्तों। ब्रांच टू की इन्वेंट्री फास्ट मूव हो रही है, ब्रांच टू की इन्वेंट्री फास्ट मूव हो रही है एज कंपेयर टू ब्रांच वन। जहां पे टर्नओवर ज्यादा है, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो ज्यादा है, वहां पे मूवमेंट फास्ट है। ब्रांच टू में ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर की बात करें तो ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों इंस्टीट्यूट का आंसर गलत लग रहा है, मैं मेल करके जरूर इंस्टीट्यूट को ये बात भेजूंगा, ठीक भाई आपका आंसर गलत लग रहा है, आंसर आपका बी होना चाहिए। आईसीआई ने ए बोला है, अपने को बी आंसर एकदम सही लग रहा है, आंसर बी एकदम सही लग रहा है दोस्तों, ठीक है। नाउ आइए दोस्तों, email send by company's auditor, ठीक है। अब जो प्रिंसिपल ऑडिटर दोस्तों, जो प्रिंसिपल ऑडिटर है दोस्तों, ये जो प्रिंसिपल ऑडिटर है, ये प्रिंसि ये जो प्रिंसिपल ऑडिटर दोस्तों, ये प्रिंसिपल ऑडिटर ब्रांच वाले को एडवाइजरी दे रहा है। ये प्रिंसिपल ऑडिटर, ये प्रिंसिपल ऑडिटर ब्रांच वालों को एडवाइस दे रहा है कि भाई तो क्या क्या करना चाहिए, भाई ये ये कुछ कुछ चीजें तूने फॉलो करनी चाहिए, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड चेक कर लेना है, स्टैंडर्ड ऑडिटिंग फॉलो करना है, सो ऑन, और तू मुझे प्लीज कंफर्म कर देना, तू मुझे प्लीज कंफर्म कर देना कि तूने ये सब किया ना बराबर। क्या एक प्रिंसिपल ऑडिटर ये कर सकता है? ऐसे सिक्स हंड्रेड पढ़ते हैं हम लोग दोस्तों, ऐसे सिक्स हंड्रेड हम लोग पढ़ते हैं, जो आपका ऑडिट रिपोर्ट वाला चैप्टर है, ऑडिट रिपोर्ट वाला चैप्टर है, वहां पे कंपनीज एक्ट का इन्वॉल्वमेंट है, वहां पे हम लोग ऐसे सिक्स हंड्रेड पढ़ते हैं दोस्तों, और वहां पे बिल्कुल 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 सही है, principal auditor, principal auditor initially coordination establish करता है, बातचीत करता है, सामने वाले को एडवाइजरी देता है, इंस्ट्रक्शंस देता है, उसके साथ डिस्कस कर सकता है उसकी ऑडिट प्रोसीजर, बिल्कुल उसकी ऑडिट प्रोसीजर डिस्कस कर सकता है, ठीक है, उससे समरी मांग सकता है, समरी लिख कर दे तूने कैसे काम किया, बिल्कुल कर सकता है। प्रिंसिपल ऑडिटर पूरा काम रिव्यू नहीं करता है, लेकिन कोऑर्डिनेशन, एडवाइजरी, डिस्कशंस ये बिल्कुल कर सकता है दोस्तों, ठीक है, छोटा मोटा ये बिल्कुल कर सकता है। तो जो आपका प्रिंसिपल ऑडिटर एडवाइस दे रहा है और बोल रहा है कंफर्म कर, ये बिल्कुल सही है। ऐसे सिक्स हंड्रेड के हिसाब से, ऐसे सिक्स हंड्रेड के हिसाब से इस तरीके से एडवाइजरी देना और चीजों को कंफर्म करवाना दोस्तों बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
आइए दोस्तों, केस सिनेरियो नंबर थ्री है। आइए देखो, सीधा क्वेश्चन के ऊपर आइए, क्योंकि दोस्तों बहुत सी बार तो आपको मेन केस पढ़ना भी नहीं पड़ता, मेन केस पढ़ना भी नहीं पड़ता। कंसिडरिंग टेबल, ठीक है, आप कौन सा example of non funded, non funded facility कौन सी है आपको पता है, जहां पे पैसे का ट्रांसफर इन्वॉल्व है उसको बोलते हैं funded. Term loan, short term loan, CC, इसमें पैसों का ट्रांसफर इन्वॉल्व, उसको फंडेड फैसिलिटी बोलते हैं, उसको फंडेड फैसिलिटी बोलते हैं दोस्तों। जहां पे हम लोग सिर्फ अभी प्रॉमिस कर रहे हैं, लेटर ऑफ क्रेडिट इशू कर रहे हैं, गारंटी इशू कर रहे हैं, उसको नॉन फंडेड बोले। नॉन फंडेड बताओ, बिल परचेस पैसा देना पड़ता है, ठीक है, ये तो फंडेड है। हाउसिंग लोन पैसा देना पड़ता है, बिल परचेज फिर पैसा देना पड़ता है, letter of credit LC issue करना, गारंटी इशू करना, ठीक है, गारंटी इशू करना, इसके अंदर हमने कोई पैसे दिए नहीं सामने वाले को, हमने सिर्फ प्रॉमिस दी है, हमने सिर्फ प्रॉमिसेस किए हैं, ठीक है, कि हम अगर हमारे कस्टमर ने पैसा नहीं दिया तो हम दे देंगे, ऐसे प्रॉमिसेस किए। ये नॉन फंडेड फैसिलिटी दोस्तों। मेन केस तो पढ़ना भी नहीं पड़ा दोस्तों। बहुत बार ऐसा होता है कि आपको मेन केस पढ़ने की जरूरत ही नहीं होती, ठीक है। आइए दोस्तों, नाउ फिर अगर हम लोग बात करते हैं, ठीक है, यहां पे उसने बोला है कि मैं टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स करूंगा, बाद में सब्सटैंटिव टेस्ट करूंगा। उसने रिस्क निकाली और रिस्क हाई आई, रिस्क निकाली और रिस्क हाई आई, तो रिस्क हाई आई तो उसके रिस्पॉन्स में बोलता है मैं दोनों परफॉर्म करूंगा। कौन सा स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग है जो डील करता है, कौन सा स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग है जो डील करता है, ठीक है, responsibility to design such test. दोस्तों ऐसे 330 है जिसका नाम है response to risk, response to risk. इसमें डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है कि टेस्ट ऑफ, भले बाकी साइड में रेफरेंस आया होगा कि टेस्ट ऑफ कंट्रोल कैसे परफॉर्म करना, टेस्ट ऑफ कंट्रोल कैसे परफॉर्म करना और सब्सटैंटिव प्रोसीजर कैसे परफॉर्म करना। नए कोर्स में दोस्तों, नए कोर्स में आपका चैप्टर नंबर थ्री है, आपका चैप्टर नंबर थ्री है और उसमें उसके अंदर ऐसे 330 आता है दोस्तों, कोर्स में है, और वहां पे एक्सप्लेन किया कि टेस्ट ऑफ कंट्रोल कैसे परफॉर्म करना, सब्सटैंटिव प्रोसेस कैसे परफॉर्म करना, कौन सी बातें ध्यान में लेकर चलना। तो दोस्तों इसका परफेक्ट आंसर है आपका एस ए तीन सौ तीस, एस ए तीन सौ तीस इसका स्पेशल आपका आंसर है दोस्तों। आइए, unable to understand relevance of going through SMA. सबसे पहले तो एसएमए क्या होता है दोस्तों? एसएमए का मतलब होता है स्पेशल मेंशन अकाउंट्स।
एसएमए का मतलब होता है, एसएमए का मतलब होता है स्पेशल मेंशन अकाउंट्स। इसमें भी दो आते हैं दोस्तों, एस एम ए वन आता है और एस एम ए टू आता है। एस एम ए वन आता है और एस एम ए टू आता है। सर ये होते क्या है दोस्तों? एस एम ए वन मतलब जहां पे अमाउंट ओवरड्यू है more than thirty days up to, ठीक है, थर्टी वन से सिक्सटी डेज तक, overdue for thirty one to sixty days. S M A two मतलब सिक्सटी वन टू नाइनटी डेज। ऐसे अकाउंट जो अभी ओवरड्यू चल रहे हैं आगे जाके एनपीए हो सकते हैं, जो आगे जाके एनपीए हो सकते हैं, जहां पे अभी गड़बड़ चल रही है थोड़ी, उसको एसएमए स्पेशल मेंशन अकाउंट बोलते हैं बैंक ऑडिट में। That is called special mention account. ठीक है, अगर एसएमए हम लोग देखेंगे तो उससे हमको क्या समझेगा, एसएमए से क्या समझेगा? ठीक है, क्या हमको पता चलेगा कहां कहां पे ज्यादा लोन दिए? ऐसा नहीं है। हमको ये पता चलेगा कहां पे खतरा है, कहां पे एनपीए बन सकता है, कहां पे एनपीए बन सकता है। क्या हमको पता चलेगा सब स्टैंडर्ड से डाउटफुल? नहीं नहीं, कौन सा स्टैंडर्ड एसेट आगे जाके एनपीए बन सकता है इसके बारे में हमको पता चलता है। तो आंसर इज डी दोस्तों। ऐसे में अगर हम लोग स्टडी करते रहेंगे स्पेशल मेंशन अकाउंट, आपको पता है नब्बे दिन बाद एनपीए हो जाता है। आपको पता है दोस्तों एनपीए नब्बे दिन के बाद में एनपीए हो जाता है। ठीक है, थर्टी वन से सिक्सटी और सिक्सटी वन से नाइनटी, ये आपको बताता है कौन सा स्टैंडर्ड एसेट, कौन सा परफॉर्मिंग एसेट आगे जाके एनपीए बन सकता है। आंसर इज डी दोस्तों। ठीक है, आइए, कौन सा मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है रिगार्डिंग ऑडिट रिस्क? दोस्तों इसके अंदर मैं बता रहा हूं क्या हो रहा है। बेसिकली एक एनजीओ है, मैं बताता हूं, ये ये as a question, not as a MCQ, as a question final के बुक में, <laughs> फाइनल के बुक में उसका एमसीक्यू यहां बना डाला, उसका एमसीक्यू यहां बना डाला। एक एनजीओ का ऑडिट है, एक एनजीओ का ऑडिट है, और ये जो एनजीओ का ऑडिट, ये एनजीओ ना सिटीजन के राइट्स के ऊपर काम करता है। मतलब एक एनजीओ जो बहुत ही कंट्रोवर्शियल मामले पे काम करता है, इसको फॉरेन से फंडिंग मिलती है, कंट्रोवर्शियल इसमें काम कर रहा है, मतलब गड़बड़ के चांसेस, मतलब बहुत ज्यादा यहाँ पे, ठीक है, नारेबाजी, नारेबाजी और गवर्नमेंट के खिलाफ प्रदर्शन और ये बहुत सारे कंट्रोवर्सीज चलती रहती है, तो कंट्रोवर्शियल काम करता है। ठीक है, पॉलिटिक्स में है, ऊपर से फॉरेन फंडिंग है, फॉरेन फंडिंग है तो और गड़बड़ है। गवर्नमेंट के रेगुलेशन बहुत स्ट्रिक्ट हो रहे हैं, रेगुलेटरी रेगुलेशन स्ट्रिक्ट हो रहे हैं, और गड़बड़ है। जो बंदा है, जो बंदा संभाल रहा है सब कुछ, उसको कोई एक्सपीरियंस तो, लेकिन कोई प्रोफेशनल लीगल एजुकेशन बैकग्राउंड, जो बंदा अकाउंट संभाल रहा है उसके पास में कोई प्रोफेशनल एजुकेशन, प्रोफेशनल नॉलेज नहीं है, लीगल नॉलेज नहीं है। भाई साहब प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम नजर आ रहा है। क्या महसूस होता है इस असाइनमेंट में रिस्क कम है कि ज्यादा है? भाई साहब कंट्रोवर्शियल काम कर रहे हैं, रिस्क ज्यादा है।
फॉरेन फंडिंग है, रिस्क ज्यादा है, रेगुलेशन बहुत सारे हैं, गड़बड़ की रिस्क, गलत नॉन कंप्लायंस की रिस्क ज्यादा है, जो बंदा काम संभाल रहा है वो बंदे का बैकग्राउंड जोरदार नहीं है, रिस्क ज्यादा है। ठीक है, तो क्या लग रहा है आपको, ये फील आ रहा है कि यहाँ पे रिस्क ज्यादा है? क्या रिस्क यहाँ पे लो है? गलत बात। ठीक है, not possible to make precise measurement, ऐसा आंसर जनरली नहीं रहता है। क्या रिस्क हाई है? बिल्कुल सही बात दोस्तों, ये आंसर है, रिस्क इज हाई, यहाँ पे रिस्क ज्यादा लग रही है, ये आंसर है। जब भी वो रिस्क हाई लो की बात, एक फील लो ओवरऑल कि यहाँ पे यार ओवरऑल फील क्या है, ओवरऑल फील क्या है वो आपने लेना चाहिए। कुछ दोस्तों, कुछ लोग यहाँ पे सोचेंगे सर यहाँ पे तो रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा है, कुछ लोग सोचेंगे सर रिस्क ऑफ मटेरियल, नहीं नहीं दोस्तों इतना मत सोचो, ओवरऑल फील लो कि रिस्क कम है कि ज्यादा है, that's it. Bill discounted non funded नहीं होता है भाई। जब हम बिल परचेस करते हैं, जब हम बिल परचेस करते हैं उसको बोलते हैं बिल डिस्काउंट करना, पैसा देना पड़ता है। Bill discounting is a funded facility, is a funded facility दोस्तों। आइए यहाँ पे एक बंदा प्लानिंग कर रहा है, प्लानिंग कर रहा है और प्लानिंग में वो सारे फैक्टर्स कंसिडर कर रहा है। पांच बातें लिखिए, कौन से फैक्टर स्ट्रैटेजी के लिए सही है और कौन से फैक्टर स्ट्रैटेजी के लिए सही नहीं है। एक बंदा प्लानिंग कर रहा है, ठीक है, वो देख रहा है कि मुझे क्या-क्या रिपोर्ट बनानी है, उसकी लिस्ट बना रहा है, भाई मुझे ये रिपोर्ट बनानी है, ठीक है, मुझे एक्सपर्ट लगेगा कि इसके बारे में सोच रहा है, पिछले साल का एविडेंस मैं यूज कर सकता हूं क्या, वो सोच रहा है, वॉल्यूम कितना है, ठीक है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल ज्यादा करनी चाहिए क्या, वो सोच रहा है, nature, timing, extent, exact substantive audit process क्या होनी चाहिए, वो सोच रहा है। ये लोग पूछ रहे हैं कौन सी चीजें स्ट्रैटेजी से रिलेटेड है। पढ़ने के बाद सब लगता है दोस्तों, लेकिन स्ट्रैटेजी से रिलेटेड है वन टू थ्री फोर। जब आप डिटेल में nature, timing, extent of audit procedure बोलते हैं तो वो प्लानिंग में, वो सुनिए दोस्तों, प्लानिंग में दो चीजें होती है। पहले बनता है ओवरऑल ऑडिट स्ट्रैटेजी, पहले बनता है ओवरऑल ऑडिट स्ट्रैटेजी, और स्ट्रैटेजी बनने के बाद नेक्स्ट बनता है दोस्तों audit plan. Next detail step by next detail step by step instruction बनते हैं दोस्तों, और उसको हम लोग बोलते हैं audit plan. That that is, उसको हम लोग दोस्तों ऑडिट प्लान बोलते हैं। That is called as audit plan. ठीक है, पहले की जो चार चीजें वो स्ट्रेटेजी बनाने के लिए सही है, लेकिन डिटेल में planning, nature of activity, timing of activity, extent of activity of substantive audit procedure is not part of audit strategy, it is part of preparing audit plan. गहरा था दोस्तों ये, ठीक है, सीखिए।
सही है यार, स्ट्रेटेजी में तो ब्रॉड ब्रॉड चीजें हम लोग करते हैं, डिटेल्ड एंटी डिसाइड करते हैं, step by step instruction decide करते हैं, वो कहाँ आता है? वो प्लानिंग में आता है, ठीक है। इसलिए फाइव नहीं आएगा, answer will be one two three four. बड़ा प्यारा था, बहुत अच्छा लगा मेरे को, बहुत ही बड़ा प्यारा लगा, बहुत प्यारा लगा, बहुत अच्छा लगा। वन टू थ्री फोर आएगा दोस्तों। बंदा चेकिंग करने गया कमोडिटी फ्यूचर, बंदा चेकिंग करने गया दोस्तों, चेकिंग करने गया, किसमें गया चेकिंग करने के लिए? Commodity future, commodity commodity future, commodity future की चेकिंग करने के लिए गया दोस्तों। मतलब वो जो बिजनेस, जो क्लाइंट है उसका बिजनेस है, मतलब एक्चुअल कमोडिटी नहीं। आपको पता है फ्यूचर ऑप्शंस होते हैं, आपको पता है फ्यूचर ऑप्शंस होते हैं। स्टॉक, जैसे स्टॉक एक जहां पे ऑडिट करने जा रहा है वो लोग स्टॉक एक्सचेंज पे, स्टॉक एक्सचेंज पे कमोडिटी की ट्रेडिंग करते हैं, फ्यूचर ऑप्शंस करते हैं। मतलब कोई रियल कमोडिटीज की ट्रेडिंग नहीं हो रही है, स्टॉक एक्सचेंज पे, स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेडिंग हो रही है दोस्तों, ठीक है। जब ये स्टॉक एक्सचेंज पे पूरी ट्रेडिंग हो रही है तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल का कोई काम ही नहीं है, कौन सी ऑडिट प्रोसीजर की जरूरत नहीं है, कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल का काम ही नहीं दोस्तों। That is the answer. Turnover check करना सही है, अकाउंटिंग पॉलिसी सही है। कॉन्ट्रैक्ट नोट, जब आप स्टॉक एक्सचेंज पे कोई चीज खरीदते बेचते हो तो ब्रोकर आपको डेली ट्रांजैक्शन का कॉन्ट्रैक्ट नोट भेजता है दोस्तों, कॉन्ट्रैक्ट नोट भेजता है डेली चीज का। दोस्तों कोई भी वर्ड का आपको डाउट आता है आप वीडियो में कमेंट करिए, मैं उसके जवाब देता रहूंगा, मैं उसके जवाब देता रहूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे भाई साहब जब स्टॉक एक्सचेंज की ट्रेडिंग हो रही है, फ्यूचर ऑप्शंस चल रहे हैं, cost of raw material consumed का कोई रेलेवेंस ही नहीं बनता दोस्तों। दोस्तों हम लोगों ने बड़े प्यारे प्यारे, हम लोगों ने आरटीपी के केस स्टडीज खत्म कर दिए, हम लोगों ने एमटीपी के, आरटीपी के केस स्टडीज खत्म कर दिए, एमटीपी के केस स्टडी दोस्तों खत्म कर दिए, ठीक है। अब फटाफट कुछ और केस स्टडीज हम लोग थोड़े से देखते हैं, फिर आज के सेशन को हम एंड करेंगे, ठीक है। देखो टोटल एक सौ, सौ के आसपास, सौ के आसपास एमसीक्यूज है, आज पचास के आसपास कर लेंगे। अगले सेशन में, अगला सेशन मैं अनाउंस कर दूंगा, यहीं पे आएगा, मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कल ही हो, ठीक है। तो यहीं पे आएगा, यहीं पे हम लोग उसको भी देख लेंगे दोस्तों। चैप्टर नंबर वन है दोस्तों, आ, बहुत ही सिंपल सी कहानी है कि दो लोग सीए इंस्टीट्यूट के ऑडिट के लेक्चर सुन रहे हैं और वो आपस में कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे हैं, आपस में कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे हैं। चैप्टर नंबर वन स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है दोस्तों। आइए, audit of financial statement are not guarantee against the probable wrong doings in financial. Definitely audit मतलब कंपनी ने कुछ भी गलत नहीं किया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। किस तरह का अश्योरेंस, देखो केस को पढ़े बिना ही आ जाता है। किस तरह का अश्योरेंस होता है, ये तो रग रग में बचा है। रीजनेबल अश्योरेंस, रीजनेबल अश्योरेंस मतलब क्या? मॉडरेट लेवल ऑफ अश्योरेंस गलत, लो लेवल गलत, हाई लेवल बिल्कुल सही। रीजनेबल अश्योरेंस मतलब हाई लेवल ऑफ अश्योरेंस। दोस्तों आंसर आपका सी है।
क्या एक ऑडिटर फोर्स कर सकता है, फोर्स कर सकता है, प्रेशराइज कर सकता है एम्प्लॉय को, तुझे मुझे जवाब देना पड़ेगा, मैं तेरे से सवाल पूछूंगा, you will have to do it. ठीक है दोस्तों, कंपनीज एक्ट में we have right to right to do inquiry, पूछताछ। थर्ड डिग्री का राइट नहीं हमारे पास, थर्ड डिग्री का राइट नहीं हमारे पास, हमारे पास राइट टू डू इंक्वायरी है। हम पूछताछ कर सकते, सवाल पूछ सकते, डराना, धमकाना, थर्ड डिग्री देना, ये काम नहीं कर सकते दोस्तों। No, he can not do so, he can only request. हम रिक्वेस्ट कर सकते, इंक्वायरी कर सकते हैं for information and documents. He can not force. डराना, धमकाना, थर्ड डिग्री नहीं दे सकते दोस्तों। इंटरेस्टिंग बात देखो, हमको मैक्सिमम जगह पे तो मेन केस पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, थोड़ा थोड़ा हमको मेन केस पढ़ना पड़ता कहीं कहीं, थोड़ा थोड़ा पढ़ना पड़ता कहीं कहीं पे। ठीक है, आइए आगे मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों। अली लिमिटेड, अली हैड लिसन कि भाई ऑडिट में each and every transaction check करना पड़ता क्या, each and every transaction check करना पड़ता क्या, ईच एंड एवरी लोकेलिटी, हर ब्रांच, हर रीजन, हर ऑफिस में जाके चेकिंग करनी पड़ती क्या? दोनों गलत है। Each and every transaction check करना ऐसा नहीं, हम सैंपलिंग करते हैं। Each and every branch check करना गलत, हम स्कोप करते हैं, कितनी ब्रांचेस स्कोप में आएगी, कितनी ब्रांचेस स्कोप में नहीं आएगी दोस्तों, वो हमको देखना पड़ता है, कितने स्कोप में आएगा, कितना स्कोप में नहीं आएगा। तो दोनों के स्टेटमेंट गलत है, सारे चेक करने वाले दोनों के स्टेटमेंट गलत है। अब यहां पूछा है कौन सी चीज not likely benefit of auditing. Auditing से फ्रॉड एरर मिलते हैं, बिल्कुल सही बात है। यहां पे नॉट पूछा है, कौन सा बेनिफिट नहीं है। गवर्नमेंट अथॉरिटीज यूज कर सकते हैं, बिल्कुल सही है, टैक्स के लिए बिल्कुल यूज कर सकते हैं। डेफिशिएंसीज मिल सकती है, बिल्कुल सही है। Audit connected to future events, गलत। पास्ट इवेंट, जो पास्ट में चीजें हो चुकी है, जिसकी अकाउंटिंग हो चुकी है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का मतलब ही होता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का मतलब ही होता है हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन। हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन मतलब आपके बुक्स ऑफ अकाउंट से जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन मिलती है, इज हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन। ऑडिट में इन जनरल हम लोग हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन का ऑडिट करते हैं, हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन का ऑडिट करते हैं, हिस्टोरिकल चीजों को हम लोग चेक करते हैं। ये फ्यूचर बोलकर इन्होंने गलती कर दी, ठीक है। ये फ्यूचर, फ्यूचर को हम प्रेडिक्ट करते हैं, फ्यूचर को चेक करते हैं, गलत हो गया, ठीक है। News report about how, how a company had misled the auditors by producing some fabricated document. भाई न्यूज में सुना कि कैसे ऑडिटर्स को बेवकूफ बनाया गया फैब्रिकेटेड डॉक्यूमेंट देखकर। कौन सा स्टेटमेंट अप्रोप्रिएट लग रहा है?
It was wrong अगर मतलब ऐसा बोला गया हम ऑडिट करने गए और क्लाइंट ने बहुत ही ज्यादा फैब्रिकेट, डुप्लीकेट, नकली डॉक्यूमेंट्स बना करके ऑडिटर को दिए, ऑडिटर ने उसके बेस पे ऑडिट किया और उसका ऑडिट में और ऑडिट किया और आगे जाके बड़े-बड़े फ्रॉड निकले। क्या ऑडिटर इसके लिए जिम्मेदार है? क्या ऑडिटर इसके लिए जिम्मेदार है? ठीक है, डीप लेड फ्रॉड, बहुत ही ज्यादा सोफिस्टिकेटेड तरीके से किए हुए फ्रॉड के लिए क्या ऑडिटर जिम्मेदार होता है? क्या क्या ऑडिटर जिम्मेदार होता है? नहीं होता। हम स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग पढ़कर एक रीज-, एक ठीक है अच्छे लेवल की ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करके रीजनेबल लेवल ऑफ अश्योरेंस देते हैं। कितना भी कुछ भी कर ले, इनहेरेंट लिमिटेशंस होते हैं। Deep laid fraud, sophisticated fraud हम पकड़ नहीं सकते, ये इनहेरेंट लिमिटेशन है, हम पकड़ नहीं सकते, इनहेरेंट लिमिटेशन है। तो यहाँ पे ऑडिटर की गलती हो गई, उनको पनिश करो, ये बिल्कुल गलत बात है। ऑडिटर रॉन्ग है, ये गलत बात है, ठीक है, ऑडिटर रॉन्ग है, ये गलत बात है। मैनेजमेंट कभी मिसलीड नहीं करता, ऐसा नहीं, बहुत बार मिसलीड करता है। यहाँ पे answer number C is appropriate. Auditor has to conduct audit by professional skills, but he can not, he is not expert in discovering genuineness. वो फॉरेंसिक ऑडिटर नहीं है, हर डॉक्यूमेंट की ओरिजिनलिटी, लैब टेस्टिंग करो, ठीक है, फिंगरप्रिंट टेस्टिंग करो, इंक टेस्टिंग करो, ये सब काम नहीं होते, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसा बहुत कुछ पॉसिबल है कि लोग डीप लेड, सोफिस्टिकेटेड, मॉडर्न तरीके के फ्रॉड करें, बेवकूफ बनाने की कोशिश करें, इसका बिल्कुल पॉसिबल है, ठीक है, ये बिल्कुल पॉसिबल है, इट इज, uh, बिल्कुल पॉसिबल है, definitely it is possible, correct. तो ऑडिटर जिम्मेदार रहेगा ऐसा बिल्कुल हम नहीं बोल सकते दोस्तों। इंटरेस्टिंग है, अच्छी बात है दोस्तों। आइए, come on come on come on come on come on come on guys, come on come on come on come on come on, ठीक है। बस हम लोग एक दो केस, एक दो केस और देख ले दोस्तों। आइए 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 आइए, ठीक है। ये कंट्रोवर्शियल केस है थोड़ा दोस्तों, ये आपका कंट्रोवर्शियल केस है, ठीक है। आइए दोस्तों, ये लास्ट केस हम लोग करते हैं। ये कंट्रोवर्शियल, ये कंट्रोवर्शियल केस है थोड़ा, यहाँ पे इंस्टीट्यूट की तरफ से थोड़ी सी गलती हुई है। क्या केस है मैं आपको बताया तो, क्या केस है मैं आपको बताया तो, गलती मतलब, और इन्होंने कॉरिजेंडम, इन्होंने कॉरिजेंडम भी इशू किया है, रेक्टिफिकेशन भी इशू किया है, लेकिन रेक्टिफिकेशन भी इतना जोरदार नहीं किया हुआ है। बेसिकली एक कंपनी है, वो सीए के पास आती है, ठीक है, और बोलती है कि भाई हमको लोन लेना है, तू छह महीने के फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिट करके दे, अश्योरेंस दे मुझे, चेक करके छह महीने के फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिट करके दे। क्या छह महीने का ऑडिट होता है? बिल्कुल होता है दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं, छह महीने का ऑडिट होता है, ऑडिट करके दे मेरे को। और फ्यूचर के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है प्रोजेक्टेड, वो भी चेक करके उस पर भी रिपोर्ट दे। दो काम, बंदा आता है और बोलता है दो काम करके दे, छह महीने का ऑडिट करके दे और फ्यूचर की जो चेकिंग करके दे, दो काम मुझे करके दे दे बेटा। बोले ठीक है। फिर यहां तक ठीक था कि दो काम करके चाहिए मुझे, छह महीने का ऑडिट और फ्यूचर के जो प्रोजेक्टेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं, प्रोजेक्टेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, उसको भी चेक करके उस पर भी रिपोर्ट दे। आखिरी में ऐसा बोला है कि इस असाइनमेंट में सिर्फ आखिरी में ऑडिटर को ट्रायल बैलेंस दिया है, ट्रायल बैलेंस, ट्रायल बैलेंस दिया है, ड्राफ्ट प्रिलिमिनरी आधे अधूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स दिए हैं और उसको बोला है कि तू फाइनेंशियल स्टेटमेंट अच्छे से बना ले, उसको साइन करके मुझे दे दे। अब ये केस थोड़ा ड्राफ्ट करने में इंस्टीट्यूट की तरफ से गलती हो गई, इट्स ओके दोस्तों। ऊपर बोल रहे थे छह महीने का ऑडिट करके दे और फ्यूचर का चेकिंग कर, फ्यूचर के जो प्रोजेक्टेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसको चेक करके दे, और आखिरी पैराग्राफ में बोल रहे ये आधी अधूरी इंफॉर्मेशन ले और मुझे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बना कर दे। ऊपर ऑडिट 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 की बात कर रहे हैं और नीचे कंपाइलेशन की बात कर रहे हैं, नीचे कंपाइलेशन की बात कर रहे हैं। They are talking about compilation of financial statements. क्या फर्क पड़ जाए दोस्तों? ऐसे बदल जाता है। ऑडिट कर रहे हो तो एसेज लगते हैं, standards on auditing. Historical information का ऑडिट कर रहे हो तो एसेज लगते हैं। फ्यूचरिस्टिक इंफॉर्मेशन का ऑडिट कर रहे हैं, फ्यूचरिस्टिक इंफॉर्मेशन, प्रोस्पेक्टिव इंफॉर्मेशन, तो एसएई लगते हैं, स्टैंडर्ड्स ऑन अश्योरेंस एंगेजमेंट। अगर आप ऑडिट नहीं कर रहे, सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाकर दे रहे, अश्योरेंस नहीं दे रहे, तो एसआरएस लगता है, standards on related services, standards on related services. Corrigendum में उन्होंने क्या बोला, ये जो पहला क्वेश्चन है, the management of the company has engaged CAP to issue duly signed report of half year, which of the following standard if any issued by ICAI relevant. ठीक है, बोले लास्ट पैरा, लास्ट पैरा आप पढ़ो, ऐसा उन्होंने एक वर्ड ऐड करवाया कॉरिजेंडम में, सिर्फ लास्ट पैरा पढ़ो और लास्ट पैरा पढ़कर क्या लग रहा है। लास्ट पैरा में बोला है कि भाई ऊपर एक अलग ही कहानी बोली है, नीचे अलग कहानी बोल दी है। नीचे जो कहानी बोली है उसमें ऐसा है कि भाई तेरे को हम बेसिक इंफॉर्मेशन दे देंगे, ट्रायल बैलेंस इंफॉर्मेशन, आधे अधूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तू इसको कंप्लीट कर और इसको साइन करके हमको दे। ये कंपाइलेशन वाला काम है। अगर हम कंपाइलेशन वाला काम है, ठीक है, अब एक ही केस में ऊपर अलग असाइनमेंट की बात की, नीचे अलग असाइनमेंट की बात की, कोई बात नहीं। लास्ट पैराग्राफ में जो बात करते हो कंपाइलेशन की बात करते हैं, कंपाइलेशन में हम किसी को अश्योरेंस नहीं देते, सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाकर देते हैं।
भाई हमने मैनेजमेंट को मदद की फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने में, that's it, that's it, financial statement बनाने में हमने मदद की। तो वो compilation, compilation of financial statement है। आपके कोर्स में दोस्तों कंपाइलेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइनल में पढ़ेंगे बस, ठीक है, फाइनल में पढ़ेंगे दोस्तों हम लोग ये, ठीक है, फाइनल के अंदर सेपरेट चैप्टर है इसके ऊपर। लेकिन यहाँ पे आपको बताना कंपाइलेशन असाइनमेंट है तो स्टैंडर्ड्स ऑन रिलेटेड सर्विसेज लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पे स्टैंडर्ड्स ऑन रिलेटेड सर्विसेज लगेगा, इट इज अ कंपाइलेशन। ऐसे असाइनमेंट जिसमें ऑडिट में जिस तरह के नॉलेज और स्किल्स लगते हैं, ऑडिट में जिस तरह के नॉलेज और स्किल्स लगते हैं, उसी तरह का नॉलेज और स्किल जिस असाइनमेंट में लगता है उसको हम रिलेटेड सर्विसेज बोलते हैं। फिर यहां पे किस तरह के, वापस अगर मैं सिर्फ लास्ट पैराग्राफ की बात करूं, लास्ट पैराग्राफ की बात करूं, किस तरह के असाइनमेंट की बात हो रही है, मोस्ट अप्रोप्रिएट कौन सा है, मोस्ट अप्रोप्रिएट कौन सा है। यहां पे जो असाइनमेंट की हम बात हो रही है, आईसीएआई ने आंसर दिया है सीएपी कैन असिस्ट मैनेजमेंट को मदद कर सकता है, असिस्ट कर सकता है मैनेजमेंट को in preparation of financial statement. इसको हम कंपाइलेशन और इसके ऊपर कंपाइलेशन रिपोर्ट दे सकता है। आपके कोर्स में नहीं है कंपाइलेशन रिपोर्ट, आपके कोर्स में सिर्फ टाइप्स ऑफ स्टैंडर्ड्स है, टाइप्स ऑफ स्टैंडर्ड्स है कि भाई स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग कौन से असाइनमेंट को लगते हैं। वैसे डिटेल भी नहीं है इसके अंदर, आपको सिर्फ इतना पता, इसको आपको सिर्फ इतना रखना है कि हाँ भाई लास्ट पैराग्राफ में जिस लास्ट पैराग्राफ में जो बात कर रहा है कंपाइलेशन की बात कर रहा है, compilation standards on related services में कवर होता है, कंपाइलेशन की बात कर रहा है, ठीक है, प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात कर रहा है, उसको S R S standards on related services लगता है, ठीक है। फिर यहां पे कौन सा, वापस लास्ट पैराग्राफ, लास्ट, भाई पूरा केस तुमने डिस्कस ही क्यों किया फिर, सीधा लास्ट पैराग्राफ में सब कुछ करना था। एसक्यूसी लगता है क्या? SQC one is applicable to all the different types of assignment. अगर आपका कोई असाइनमेंट चल रहा है एसए के अंदर या फिर रिव्यू एसआरई के अंदर या एसएई के अंदर या एसआरएस के अंदर, आपके जितने भी असाइनमेंट्स चल रहे हैं सबकी क्वालिटी को बरकरार रखने के लिए एसक्यूसी वन है। सबकी क्वालिटी को, सबकी क्वालिटी को बरकरार रखने के लिए एसक्यूसी वन है दोस्तों। SQC one is applicable to maintain quality of all the assurance, all the assurance and related services, all the assurance and related services. क्या एसक्यूसी एप्लीकेबल होगा? यहां पे बोला है नॉट एप्लीकेबल, यहां पे बोला है नॉट एप्लीकेबल, यहां पे बोला है नॉट एप्लीकेबल, यहां पे बोला है एप्लीकेबल। बिल्कुल होगा दोस्तों, माना कंपाइलेशन का काम कर रहे हैं, बिल्कुल एप्लीकेबल होगा। The banker of company.
Has requested projected financial statement. जब आप ऑडिट या रिव्यू करते हो किसी इंफॉर्मेशन का, जब आप ऑडिट या रिव्यू करते हो किसी इंफॉर्मेशन का which is other than historical, जो कि अदर देन हिस्टोरिकल हो, फ्यूचरिस्टिक हो, जो कि अदर देन जो कि अदर देन हिस्टोरिकल हो, फ्यूचरिस्टिक हो, अगर आप फ्यूचरिस्टिक चीज के ऑडिट की बात करते दोस्तों, फ्यूचरिस्टिक चीज के ऑडिट की बात करते दोस्तों, ठीक है, तो आपको स्टैंडर्ड्स ऑन अश्योरेंस एंगेजमेंट लगाना पड़ते हैं, एस ए ई आपको लगाना पड़ता है दोस्तों। Answer is D. Work of issuing projected financial statements, management ने प्रोजेक्ट किया है 700 crore for the next year, फिर 150 crore, 200 crore for the following year, और इस साल का टर्नओवर है 25 crore. Has himself satisfy arithmetical accuracy, क्या उसको किस पे फोकस करना चाहिए? कैलकुलेशन मतलब प्लस माइनस कैलकुलेशन पे फोकस करना चाहिए, अजम्पशंस जो है वो सही है कि उस पे फोकस करना चाहिए, arithmetical accuracy of data along with presentation पे फोकस करना चाहिए, रीजनेबलनेस ऑफ अजम्पशंस। दोस्तों वापस ये आपके इतने कोर्स में नहीं आता है, अनफॉर्चुनेट कि इंस्टीट्यूट ने लिया है। पूरा चैप्टर मैं पढ़ाता हूँ यार, 3000 सीरीज है, 3400, ठीक है, 3402, 3410, पूरी सीरीज है, ठीक है। तो जब हम लोग बात करते हैं फ्यूचरिस्टिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, तो हमको रीजनेबलनेस ऑफ अजम्पशंस देखना पड़ता है, ठीक है, रीजनेबल uh, हमको देखना पड़ता है रीजनेबलनेस ऑफ अजम्पशन की जो अंडरलाइंग अजम्पशन है कि मार्केट शेयर फ्यूचर में कितना होगा, हमारे मार्केट टोटल मार्केट कितना होगा, हमारे पास में कितना मार्केट शेयर होगा, ये अजम्पशंस हमको चेक करने पड़ते हैं। We have to we have to see the assumptions, are they realistic और not, are they reasonable और not, are they proper और नॉट, ये हमको देखना पड़ता है, ठीक है। तो बी और D, CAP has satisfied MC regarding reasonableness of assumptions underlying the projected turnover and its consistency with actuals. देखो बी के अंदर थोड़ी चीजें कम है, डिस्क्लोजर और प्रेजेंटेशन की बातें डी में की हुई है। भाई ये भी चेक करना पड़ता है कि अजम्पशंस बराबर है ना, और अजम्पशंस लिखने पड़ते हैं कि हमने क्या अज्यूम किया कि फ्यूचर में कितना बड़ा मार्केट होगा, कितने कस्टमर्स होंगे, कितने प्रोडक्ट्स होंगे, वो अजम्पशंस लिखने पड़ते हैं। तो यहाँ पे एडिशनल बात की है, ध्यान रखना जहां पर भी एडिशनल बात की है वो आंसर जनरली बेहतर होता है। आंसर यहाँ पे दोस्तों डी है, D is going to be the answer, ठीक है। तो दोस्तों अराउंड 50 हम लोगों ने कवर किए हैं, अभी 50 हम लोगों ने कवर किए हैं, अगले सेशन में और 50 कवर करेंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, आप मानकर चलो यहां से आपके 3-4 एमसीक्यू तो फंसने चाहिए और इसी लाइंस पे आपके और एमसीक्यू आएंगे। बाकी सच बोलूं तो कॉन्सेप्चुअल नॉलेज जितना स्ट्रांग है और आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड, प्रेजेंस ऑफ माइंड कितना प्यारा है, आप कितने कॉन्फिडेंट हो, कितने शार्प हो, उस पर आपका एमसीक्यू सॉल्विंग डिपेंड करता है। It depends on that. Conceptual clarity कितनी अच्छी है, हिम्मत और कॉन्फिडेंस कितना अच्छा है, कितना आप हिम्मत से, शार्पनेस से चीजें सॉल्व कर रहे हो। दोस्तों यहाँ पे हम एंड करते हैं। मजा आए तो जरूर जरूर कमेंट करें। अगला सेशन जल्दी आएगा, कल ही आ सकता है अगला सेशन, खत्म कर देंगे इसको दोस्तों। Bye bye everyone.